Hello students, welcome again to learn with dhritiman. आज हम करने वाले हैं टेंथ क्लास की पॉलिटी का चैप्टर नंबर वन लोकतंत्र। देखिए ये चैप्टर जो है वो आपके सिलेबस में दिया हुआ है, तो आपके लिए तो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कि गलती से भी आपको इसको नहीं छोड़ना है, क्योंकि आप यदि छोड़ देते हैं तो आपके दो से तीन मार्क्स जो हैं वो आपके कट सकते हैं। तो कॉम्पिटिशन के बच्चे के लिए तो हर एक मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। इस चैप्टर में कुछ नए शब्द भी आपको मिलेंगे, तो आपको पहले समझना है और उसके बाद इनको याद करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, लोकतंत्र के अन्य नाम क्या हैं? लोकतंत्र को हम और अन्य किन नामों से जानते हैं? तो इसका आंसर है जनतंत्र और प्रजातंत्र। डेमोक्रेसी जो है, जिसे हिंदी में लोकतंत्र कहते हैं, तो इसे हम जनतंत्र भी कहते हैं और प्रजातंत्र भी कहते हैं, यानी कि जहां जनता का शासन हो। क्वेश्चन नंबर टू, अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है? अंग्रेजी शब्द डेमोक्रेसी जिसका अर्थ लोकतंत्र होता है, यह किस भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है? तो यह ग्रीक भाषा के शब्दों से मिलकर बना है, डेमोस और क्रेटिया, जिसमें डेमोस का अर्थ है भीड़ और क्रेटिया का अर्थ है शक्ति, यानी कि जनता की शक्ति। तो लोकतंत्र का अर्थ क्या है? जनता की शक्ति। क्वेश्चन थ्री, लोकतंत्र के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं? तो लोकतंत्र के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं? राजनीतिक लोकतंत्र, सामाजिक लोकतंत्र, आर्थिक लोकतंत्र और नैतिक लोकतंत्र। इनको वन बाय वन हम पढ़ेंगे आगे चल के। क्वेश्चन नंबर फोर, राजनीतिक लोकतंत्र के अंग के रूप में लोकतंत्र के कितने भेद हैं? तो फर्स्ट है राजनीतिक लोकतंत्र, तो यह कितने पार्ट हैं इसके? इसके दो पार्ट हैं, प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र। तो यदि हमें इनका अर्थ समझ में आ जाएगा तो हमें पता लग जाएगा कि भारत जो है वो इनमें से कौन से रूप का उदाहरण है। राजनीतिक लोकतंत्र के कितने रूप हैं? दो, प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र। तो जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है कि भारत जो है वो है प्रतिनिधि लोकतंत्र के अंतर्गत आता है, तो यानी अप्रत्यक्ष अथवा प्रतिनिधि लोकतंत्र का उदाहरण क्या है? भारत। और प्रत्यक्ष या शुद्ध लोकतंत्र, इसका उदाहरण कौन सा होगा? तो उसका उदाहरण कौन सा होगा? उसका होगा स्विट्जरलैंड। तो कैसे होगा वो हम आगे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? तो यहाँ विचारवादियों के नाम जो है वो आपको याद रखने हैं। आर्थिक लोकतंत्र का विचार दिया मार्क्सवादी तथा समाजवादियों ने। आर्थिक लोकतंत्र का विचार किसने प्रस्तुत किया? मार्क्सवादी और समाजवादियों ने।
क्वेश्चन फाइव, क्वेश्चन सिक्स, प्रतिनिधि लोकतंत्र के दो रूप कौन से हैं? प्रतिनिधि लोकतंत्र के दो रूप कौन से हैं? देखिए, संसदीय लोकतंत्र जो कि भारत में है और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र यानी अमेरिका में है। हमने इतनी क्लासेस में ये समझ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं कि भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, क्योंकि यहाँ पर कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका तीन अंग हैं, जिसमें जो विधायिका है वो कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी भी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक अंग में ही सारी शक्ति निहित नहीं है, बल्कि तीनों ही एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। जबकि अमेरिका में हम देखते हैं अध्यक्षात्मक लोकतंत्र, वहाँ जो राष्ट्रपति है उसी के हाथ में सब कुछ निहित होता है, तो वहाँ जो अध्यक्ष है वो कौन है? राष्ट्रपति। जबकि भारत में हम देखते हैं कि नाम मात्र का अलग होता है अध्यक्ष और कार्यपालिका का अलग होता है, ठीक है। तो इसीलिए संसदीय लोकतंत्र कहाँ है? भारत में, और अध्यक्षात्मक लोकतंत्र कहाँ है? अमेरिका में। क्वेश्चन नंबर सेवन, परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले प्रमुख विद्वान कौन-कौन से थे? परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले प्रमुख विद्वान कौन से थे? इसका आंसर है Hobbes, John Locke, Rousseau, Bentham, J S Mill, Montesquieu, Abraham Lincoln, Jefferson, Herbert Spencer. तो एग्जाम में देखिए यहाँ ऐसे पूछ लिया जाएगा कि अब्राहम लिंकन जो है वो किस लोकतंत्र की बात करते हैं, तो यहाँ किस लोकतंत्र की बात करते हैं? परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र की बात कौन करते हैं? अब्राहम लिंकन। तो इसी तरीके से आपको इन सभी के नाम याद रखने हैं। परंपरागत उदारवादी लोकतंत्र संबंधी विचार देने वाले हैं Hobbes, John Locke, Rousseau, Bentham, J S Mill, Montesquieu, Abraham Lincoln, Jefferson और हर्बर्ट स्पेंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत के विकास में किसने योगदान दिया? तो लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत किसने दिया? देखिए, A J Laski, Ernest Barker, Miss Follett, Digby, Robert Dahl, ये सभी लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत की विचारधारा रखते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, रॉबर्ट डहल ने बहुलवादी लोकतंत्र को क्या कहा है? रॉबर्ट डहल ने जो बहुलवादी लोकतंत्र है इसको क्या कहा है? तो इसको उन्होंने कहा है बहुल तंत्रवाद। क्या कहा है? बहुल तंत्रवाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत यानी विशिष्ट अभिजात वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले विचारक कौन है? तो इसका आंसर है Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham, C Wright Mills. ठीक है, याद रखना है विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham और सी राइट मिल्स।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स, जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स जिन्होंने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का प्रतिपादित करने वाले ये विचारक रहे हैं, इन्होंने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार किस ग्रंथ में दिया? तो यह उन्होंने दिया द पॉलिटिकल पार्टीज। याद रखना है आपको, एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। जर्मनी विचारक रॉबर्ट मिचेल्स ने लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार यह दिया द पॉलिटिकल पार्टीज ग्रंथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, मॉस्को इतावली विद्वान ने विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत का विचार किस कृति में प्रस्तुत किया? तो रॉबर्ट मिचेल्स ने तो द पॉलिटिकल पार्टीज में अब इस ग्रंथ में विचार दिया और मॉस्को ने दिया द रूलिंग क्लास में। और रॉबर्ट मिचेल्स और मॉस्को ये दोनों ही किस सिद्धांत को मानने वाले थे? लोकतंत्र के विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत को मानने वाले थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को अन्य किस नाम से जानते हैं? लोकतंत्र का जो मार्क्सवादी सिद्धांत है उसे हम अन्य किस नाम से जानते हैं? इसका सही आंसर है जनवादी लोकतंत्र के नाम से भी जानते हैं, यानी जनता का लोकतंत्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत के प्रमुख विचारक कौन हैं? तो मार्क्सवादी सिद्धांत के विचारक हैं कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला। इन दोनों के नाम तो आपको याद ही रखने हैं कि आर्थिक लोकतंत्र का विचार देने वाले ही थे मार्क्सवादी लोग। मार्क्सवादियों में कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला, ये दो मुख्य विचारक ऐसे थे जिन्होंने लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत दिया। नेक्स्ट है लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को व्यवहारिक रूप किसने दिया? अब इसे प्रैक्टिकल रूप जो है वो किसने दिया? तो लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत को व्यवहारिक रूप देने वाले थे लेनिन स्टालिन, लेनिन स्टालिन और माओ त्से तुंग। ठीक है, लेनिन स्टालिन और माओ त्से तुंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब देखिए मैंने आपको इतना अभी बताया कि उदारवादी लोकतंत्र, विशिष्ट वर्गीय लोकतंत्र, बहुलवादी लोकतंत्र, इनकी अलग-अलग विचारकों ने इनकी धारणाएं प्रस्तुत की, लेकिन अब ये क्या है, इनका अर्थ भी तो हमें मालूम होना चाहिए। चलिए यहाँ मैंने एक ही क्वेश्चन में ये इंक्लूड कर दिया है। लोकतंत्र के पांच सिद्धांत हैं। लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत और लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत। तो देखिए लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत जो है वह यह कहता है कि सत्ता का अधिकार जो है वो कई लोगों के हाथ में होना चाहिए, यानी संघात्मक व्यवस्था। सत्ता का जो अधिकार है वो केवल एक वर्ग के हाथ में ना होकर जनता के हाथ में, यानी कई लोगों के हाथ में होना चाहिए, जैसा कि भारत में। ठीक है, संघात्मक व्यवस्था है। तो ये कौन कहता है? लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत कहता है।
और इसके विचार देने वाले कौन थे? विचार देने वाले थे इसके A J Laski, Ernest Barker, Miss Follett, Digby, Robert Dahl, जो हमने देखे। उसके बाद नेक्स्ट है लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत। अब इसको मानने वाले कौन थे? इसके विचारक थे Robert Michels, Mosca, Pareto, Burnham, C Wright Mills, जिसमें हमने देखा कि रॉबर्ट मिचेल्स जो थे उन्होंने द पॉलिटिकल पार्टीज में इस सिद्धांत की व्याख्या की। ठीक है, तो इसका अर्थ यह है कि जो सत्ता है वह कुछ लोगों के हाथ में हो, यानी कुछ लोगों को ही शासन व्यवस्था का अधिकार होता है और व्यापार का अधिकार भी उन्हीं के हाथ में होता है। और वो क्यों होता है? इसका अर्थ यह नहीं है कि वह अमीर वर्ग है, बल्कि वह एक ऐसा शिक्षित वर्ग है, वह इतने अच्छे विचारों वाला है, इसीलिए सत्ता का अधिकार उनके हाथ में होना चाहिए, क्योंकि वो लोग समझते हैं उस चीज को। तो शासन व्यवस्था जो है इसीलिए कुछ लोगों के हाथ में दी जानी चाहिए। ठीक है, तो बहुलवादी सिद्धांत कहता है सत्ता का अधिकार सभी के हाथ में होना चाहिए। लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत कहता है कि कुछ लोगों को शासन का अधिकार होना चाहिए। नेक्स्ट, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत। यह सिद्धांत कहता है कि जो सत्ता है यानी कि राजनीतिक स्वतंत्रता होनी चाहिए, जनता का अधिकार होना चाहिए। अब आप कहेंगे कि बहुलवादी सिद्धांत और उदारवादी सिद्धांत, ये स्थिति तो हमें भारत में देखने को भी मिलती है। बिल्कुल ये सही बात है कि भारत ने लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत ये अपनाया है। नेक्स्ट है लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत। तो मार्क्सवादी सिद्धांत जिसे हम जनवादी सिद्धांत भी कहते हैं, तो इसके जो विचारक थे वो कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंजेला थे, प्रमुख थे। ठीक है, तो यह सिद्धांत कहता है कि आर्थिक समानता होनी चाहिए सभी के बीच, उत्पादन के साधनों पर एक का नहीं, किसी अभिजात वर्ग का नहीं, बल्कि सभी का अधिकार होना चाहिए। ठीक है, और जनता का लोकतंत्र होना चाहिए। तो मार्क्सवाद जो है वो तो सभी के भले के ही बात करते हैं। नेक्स्ट है लोकतंत्र का समाजवादी का सिद्धांत। इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि जो राजनीतिक सिद्धांत है, जो राजनीतिक स्वतंत्रता है, जो कि लोकतंत्र के उदारवादी सिद्धांत में देखी और मार्क्सवादी सिद्धांत, इन दोनों के आदर्शों को एक साथ प्राप्त करना, विकास व संवैधानिक साधनों में विश्वास करना, तो यह लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत कहलाता है। अब यदि पूछा जाए कि भारत में कौन सा सिद्धांत जो है वो अपनाया जाता है, तो आपका आंसर होगा लोकतंत्र का बहुलवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का उदारवादी सिद्धांत, लोकतंत्र का मार्क्सवादी सिद्धांत और लोकतंत्र का समाजवादी सिद्धांत अपनाया जाता है, जिसमें लोकतंत्र का विशिष्ट वर्गीय सिद्धांत को नहीं अपनाया जाता है। तो ये अर्थ जो है वो आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ऐसे पूछ लिए जाते हैं।
क्वेश्चन 17, प्रत्यक्ष लोकतंत्र या शुद्ध लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? हमने देखा राजनीतिक लोकतंत्र को दो भागों में बांटते हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र या शुद्ध लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? इसका अर्थ होता है कि जनता स्वयं प्रत्यक्ष रूप से राज्य की प्रभुत्व शक्ति का पूर्ण प्रयोग करती है, वही नीति संबंधी फैसले, कानून बनाना, प्रशासनिक अधिकारियों को नियुक्त करती है, जैसे कि प्राचीन यूनान में होता था और वर्तमान में स्विट्जरलैंड में। अब देखिए, इसका अर्थ यह है कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र वहां हो सकता है जहां जनता जो है वही निर्णय ले, वही कानून बनाए, लेकिन भारत में ऐसा संभव नहीं है। यह वहां संभव हो सकता है जहां बहुत कम जनसंख्या हो, जो कि पार्लियामेंट में जाके सभी लोग बैठ सकें और अपनी सभी राय दे सकें, ठीक है, सभी जो भी फैसले होते हैं, कानून होते हैं, वो सभी दे सके। लेकिन भारत में ये संभव नहीं है क्योंकि यहाँ की जनसंख्या अधिक है। तो प्राचीन यूनान में ये ऐसा होता था, प्रत्यक्ष लोकतंत्र थी, राज्य की प्रभुत्व शक्ति जो है वो जनता के ही पूर्ण हाथ में थी। अभी देखिए हमारे हाथों में, यानी भारत में जो जनता है उनके हाथों में अप्रत्यक्ष रूप से ये शक्ति है, क्योंकि हम केवल अपने विधायकों को यहाँ से चुनकर भेजते हैं, हम डायरेक्ट नहीं करते हैं कि हाँ इन्हें प्रधानमंत्री बनाना चाहिए या इन्हें राष्ट्रपति बना दिया जाना चाहिए, क्योंकि हम तो केवल अपने विधायकों को चुनकर भेजते हैं जो हमारी सहमति जो है वो वहां तक पहुंचाएंगे, ठीक है। तो अब आपको ये अर्थ समझ में आ गया होगा कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र का अर्थ है जनता जो है वही सब कुछ है और वही कानून बनाएगी और वही सभी फैसले लेगी, ठीक है। इसका एग्जाम्पल क्या है? वर्तमान में स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र से क्या अभिप्राय है? तो इसका अर्थ है कि जनता अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से प्रभुत्व शक्ति का प्रयोग करती है। तो हम अपने प्रतिनिधियों को भेजते हैं जिसके द्वारा हमारे जो भी फैसले हैं वो वहां तक पहुंचाए जाएं। तो इसीलिए कहा जाता है कि भारत में अप्रत्यक्ष रूप से जनता का शासन है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, लोकतंत्र वह शासन व्यवस्था है जिसमें राष्ट्र का अधिकांश भाग शासक होता है, यह किसका कथन है? लोकतंत्र वह शासन व्यवस्था है जिसमें राष्ट्र का अधिकांश भाग शासक होता है, तो यह किसका कथन है? इसका सही आंसर है डाइसी का। क्वेश्चन नंबर 20, लोकतंत्र वह शासन है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो, यह कथन किसका है? कि, कि जिसमें प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो, तो यह कथन है सीले का। देखिए डाइसी क्या कहते हैं? डाइसी का कहना है कि राष्ट्र का अधिकांश भाग जो है वो शासक होता है, लेकिन जो सीले हैं वो कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति का शासन कार्य में भाग हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन 21, लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए तथा जनता द्वारा शासन है। अब ये लाइन जो है वो तो इतनी इंपॉर्टेंट रहती है क्योंकि हमने ये पढ़ी भी होती है।
तो ये कथन है अब्राहम लिंकन का, ठीक है। लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा शासन है। तो अब आपको एक क्वेश्चन का आंसर ये बताना है कि जो अब्राहम लिंकन है वो किस सिद्धांत की बात करते हैं। जो हमने अभी सिद्धांत पढ़े थे उनमें से किस सिद्धांत की बात जो है वो अब्राहम लिंकन करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताएं कौन सी हैं? लोकतंत्र की विशेषताएं देखिए, इसमें जनता का शासन होता है, जनता द्वारा सरकार का निर्माण किया जाता है, वो भी अप्रत्यक्ष रूप से, है ना। लोकतंत्र शासन एक साधन है, साध्य नहीं। कैसे कि लोकतंत्र जो है वो क्या है, एक साधन है, रिसोर्स है, साध्य नहीं है। रिसोर्स मतलब जैसे कि बुक है और आपके लिए क्या है, रिसोर्स है, जिससे कि आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कर सकते हो। आप रीट का एग्जाम या फिर कोई भी एग्जाम निकाल सकते हो। इसी तरीके से लोकतंत्र क्या है, शासन का एक साधन है, साध्य नहीं। जनता के प्रति उत्तरदायी शासन है जो लोकतंत्र है। यदि जनता सरकार से प्रसन्न नहीं है तो जनता क्या कर सकती है, सरकार को बदल भी सकती है। लोकतंत्र विकासशील शासन है। तो ये सभी लोकतंत्र की प्रमुख विशेषताएं हैं। टेंथ क्लास की पॉलिटी का चैप्टर नंबर वन का सेकंड पार्ट, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, लोकतंत्र के कौन-कौन से गुण होते हैं? लोकतंत्र के कौन-कौन से गुण होते हैं? फर्स्ट है सार्वजनिक हित में वृद्धि। इसका अर्थ यह है कि जो शासक होते हैं वो सार्वजनिक हित में वृद्धि के वायदे के अनुसार चुनाव जीतते हैं। तो क्यों? क्योंकि उन्हें भविष्य में दोबारा से चुनाव लड़ना होता है, तो वो क्या करते हैं, सार्वजनिक हित में वृद्धि करते हैं और फिर शासन करते हैं। नेक्स्ट है कार्यकुशल शासन। लोकतंत्र को सबसे अधिक कार्यकुशल शासन प्रणाली माना जाता है। जैसे कि शासन में जो नीतियां हैं वो जनमत के अनुसार बनाई जाती हैं, तो इनको लागू करने में जन सहयोग मिलता है। तो लोकतंत्र जो है शासन जनता के प्रति उत्तरदायी होता है, तो यह शासन की कार्यकुशलता को बनाए रखने की कोशिश करता है। नेक्स्ट है सार्वजनिक शिक्षा का साधन। जो लोकतंत्र है इसमें शासन में जनता सार्वजनिक समस्याओं पर अपनी राय प्रकट करती है। सामान्य जनता जनमत निर्माण के साधनों और आम चुनाव के माध्यम से विभिन्न समस्याओं पर अपना मत प्रकट करती है। सामान्य नागरिक अपने अधिकारों कर्तव्यों के प्रति जागरूक रहता है और बड़े हितों के लिए छोटे हितों का त्याग करना सीख जाता है। इस गुण के कारण ही नागरिकता की शिक्षा प्रदान करने वाला स्कूल भी कहा जाता है किसे, लोकतंत्र को। नेक्स्ट देखिए नैतिक शिक्षा का साधन। अब इसका अर्थ यह होता है कि लोकतंत्र जो है वो शासन व्यक्ति को, लोकतंत्र शासन जो है वो व्यक्ति को नैतिक शिक्षा भी प्रदान करता है। नेक्स्ट है देशभक्ति की शिक्षा। लोकतंत्र में देशभक्ति की शिक्षा जो है वह भी दी जाती है, इससे राष्ट्र प्रेम की भावना का भी विकास होता है।
लोकतंत्र में राज्य को किसी शासक वर्ग की संपत्ति नहीं माना जाता है, बल्कि इसे तो जनता की संपत्ति माना जाता है। तो इस, यह देशभक्ति की शिक्षा को भी प्रदान करती है। नेक्स्ट देखिए, समानता और स्वतंत्रता पर आधारित शासन, क्योंकि जो लोकतंत्र है वो व्यक्तियों में जाति, धर्म, भाषा, लिंग आदि आदि के आधार पर भेदभाव नहीं करता है, बल्कि सभी व्यक्तियों को समान रूप से लेकर चलता है और सभी नागरिकों को कुछ स्वतंत्रता भी दी गई है, जो कि हमने पढ़ी भी थी कि मौलिक अधिकार जो है वो छह दिए गए हैं। इसके अलावा मौलिक कर्तव्य जो दिए गए हैं जो कि नागरिकों के होते हैं, और कुछ जो राज्य के निर्देश होते हैं वो भी दिए गए हैं। तो ये सभी क्या है, लोकतंत्र के गुण है। इससे समानता, स्वतंत्रता जो है वह भावना भी विकास होता है। स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका पर आधारित शासन। लोकतंत्र में जो शासन है वो उसमें जो न्यायपालिका है वो बिल्कुल निष्पक्ष है, स्वतंत्र है, यानी कार्यपालिका और विधायिका से बिल्कुल अलग है, ताकि यहाँ पर निष्पक्ष न्याय जो है वो दिया जा सके। कला, साहित्य, संस्कृति व विज्ञान की प्रगति में सहायक। लोकतंत्र जो है वह इन सभी क्षेत्रों में कार्य करता है, क्योंकि वह कला, साहित्य, संस्कृति, विज्ञान यहाँ इनके लिए भी ये जोर देता है, इनकी प्रगति में भी ये सहायक होता है। तो ये क्या है, इसके मेरिट हैं। संविधानवाद में आस्था। लोकतंत्र जो है वो संविधानवाद में आस्था रखता है। इसका अर्थ है कि लोकतंत्र व्यक्ति के जो स्वेच्छाचारी शासन के स्थान पर विधि के शासन में विश्वास करता है और ये ऐसी विधि को स्वीकार करता है जो व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए सही हो। नेक्स्ट है शक्तिशाली शासन व्यवस्था। लोकतंत्र व्यक्ति में राष्ट्र प्रेम पैदा करता है और यह जन सहमति पर आधारित शासन है। जब भी राष्ट्र पर संकट होता है तो संपूर्ण जनता एक व्यक्ति के रूप में संकट के विरुद्ध खड़ी हो जाती है। इसीलिए कहा गया है कि यह शक्तिशाली शासन व्यवस्था जो है वो लोकतंत्र में क्या है, लोकतंत्र का एक गुण है। विश्व शांति का समर्थक। लोकतंत्र जो है वो विश्व शांति का समर्थक भी है, क्योंकि समय समय पर जब भी विश्व की शांति को खतरा उत्पन्न हुआ है तो यह हमारे संविधान में, हमारे लोकतंत्र में ऐसा लिखा हुआ है, हर चीज वहाँ पर एक एक चीज जो है वो लिखी गई है कि किस तरीके से इस संकट से हम छुटकारा पा सकते हैं, क्या-क्या हमारे जो नियम हैं वो हैं, किस तरीके से हम सैनिकवाद, विस्तारवाद, कठोर विदेश नीति किस प्रकार हम इसे बनाएं, तो इन सभी पे विश्वास रखना सिखाता है कौन, लोकतंत्र। ठीक है, तो ये लोकतंत्र के गुण हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, लोकतंत्र के कौन-कौन से दोष होते हैं। अब हमने इसके थोड़े से मेरिट देखे, अब हम देखेंगे डिमेरिट की जो डेमोक्रेसी है उसके कौन-कौन से दोष होते हैं।
तो देखिए, फर्स्ट है लोकतंत्र की व्यक्ति संबंधी धारणा जो है वो भ्रमपूर्ण है, क्योंकि लोकतंत्र व्यक्ति को बुद्धि और विवेक संपन्न मानता है, उसे अधिकार, मत का जो अधिकार देता है और मानता है कि वो राजनीतिक मामलों में निर्णय लेने में समर्थ होगा। लेकिन फिर भी व्यक्ति ऐसा बौद्धिक प्राणी है जो अपने मूल संवेगों और आवेगों से चालित होता है और इसलिए व्यक्तियों को जब मताधिकार दे दिया जाता है तो हमें व्यवहार में लोकतंत्र की जगह क्या मिलता है? भीड़ तंत्र मिलता है। ये आपने भी देखा होगा। इसीलिए लोकतंत्र की जो व्यक्ति संबंधी धारणा जो है वो भ्रमपूर्ण सी लगती है। बुद्धिजीवी वर्ग की उदासीनता। अब लोकतंत्र का ये दोष होता है क्योंकि जो बुद्धिजीवी हैं, जो पढ़े लिखे हैं, विद्वान हैं, जो बहुत सारी चीजों को जानते भी हैं, वो यहाँ पर सक्रिय रूप से भाग नहीं ले पाते हैं, क्योंकि गुणों की अपेक्षा संख्या को अधिक महत्व दिया जाता है लोकतंत्र में। ये हम देखते हैं जिसकी जितनी अधिक संख्या होती है उसे हम नेता बना देते हैं। तो यहाँ समाज में बुद्धिजीवी वर्ग जो होता है इस व्यवस्था में सक्रिय रूप से भाग नहीं ले पाता है, तो इस वजह से बुद्धिजीवी वर्ग की उदासीनता जो है वो हमें लोकतंत्र में दिखाई देती है। नेक्स्ट है शैक्षणिक महत्व का दावा भ्रमपूर्ण है। लोकतंत्र के बारे में यह दावा पूरी तरह से जो भ्रमपूर्ण है कि यह व्यक्ति को नागरिक शिक्षा, नैतिक शिक्षा, राष्ट्र प्रेम की शिक्षा देता है। वास्तविक स्थिति तो अलग ही है इससे। क्या कि लोकतंत्र में राजनीतिक दल प्रत्येक राष्ट्रीय समस्या पर अपने स्वार्थ की दृष्टि से विचार करते हैं, वो तो केवल अपने दल का फायदा करते हैं, जिससे कि वो क्या बता देते हैं कि ये तो हम राष्ट्रीय हित में कर रहे हैं। तो जो शैक्षणिक महत्व का दावा है वह भी गलत सा ही दिखाई देता है। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक स्वतंत्रता व समानता भ्रमपूर्ण है। जहां हम कहते हैं कि लोकतंत्र हमारा कहता है कि स्वतंत्रता दी गई है, समानता दी गई है, लेकिन व्यक्तियों को आर्थिक स्वतंत्रता व समानता प्रदान नहीं की जाती है, जो कि हम व्यवहार में भी देखते हैं। उसके बाद है राजनीतिक दलों का दुष्प्रभाव। अब कुछ राजनीतिक दल जो हैं वो इस प्रकार के होते हैं कि वो केवल अपना ही फायदा देखते हैं, ये हम देखते आ रहे हैं। अगर आप भी देखते हैं तो आए दिन आपको न्यूज़पेपर वगैरह यहाँ पर भी ये चीजें दिखाई देती हैं कि जो भी पॉलिटिक्स में जो भी दल होते हैं वो क्या करते हैं, केवल अपना ही फायदा करते हैं। इसके लिए उन्हें जनता को रौंद कर अगर आगे जाना पड़े तो वह भी कर लेते हैं। तो ये क्या है, राजनीतिक दलों का निर्माण जो है वो राष्ट्रीय हित में होता है, ये सिर्फ कहने की बात ही दिखाई देती है। तो इसका जो प्रभाव है वो हमारे लोकतंत्र पर भी पड़ता है। सार्वजनिक समय व धन का अपव्यय। अब सार्वजनिक व्यय पर समय समय भी बहुत खर्च किया जाता है और धन जो है वो भी खर्च किया जाता है। तो जो हमारे जो गरीब जनता है जहां वहां उनके लिए इतना खर्च किया जाना चाहिए, बल्कि वहां नहीं खर्च किया जाएगा। ये क्या किया जाएगा, सार्वजनिक धन जो है वहां पर खर्च किया जाएगा और टाइम भी वहां पर ज्यादा खर्च किया जाता है। तो ये क्या है, लोकतंत्र का क्या है, दोष है।
नेक्स्ट है उदासीन मतदाता। अब मतदाता कैसे होते हैं? उदासीन। और वो किस तरीके के होते हैं? क्यों उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि हमें कौन सा नेता जो है वो हमारे लिए बेहतर होगा, क्योंकि वो यह सोचकर वोट देते हैं कि जो भी नेता बनेगा उसने हमारे लिए तो स्पेशल कुछ नहीं किया है, वो तो सिर्फ अपने लिए ही कार्य करता है। तो ये उदासीन जो मतदाता होते हैं, इनकी वजह से लोकतंत्र में भी दोष दिखाई देता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थितियां कौन-कौन सी हो सकती हैं? अब लोकतंत्र की सफलता के लिए ऐसी कौन-कौन सी कंडीशन हो सकती हैं? फर्स्ट देखिए, शांति तथा व्यवस्था। शांति व्यवस्था बनाए रखना ये लोकतंत्र की सफलता में अहम रोल निभाता है। सुदृढ़ राष्ट्रीय व्यवस्था, यदि राष्ट्र जो है जिसकी अर्थव्यवस्था आर्थिक मतलब इकोनॉमिक, इकोनॉमी रूप से अगर लोकतंत्र जो है वो सुदृढ़ होगा तो ये इससे लोकतंत्र सफल होगा। जनता का शासन जो है वो बहुत अच्छे तरीके से इसकी भागीदारी जो है वो आ पाएगी। आर्थिक समानता की स्थापना, यदि आर्थिक रूप से समान कर दिया जाए, यानी जैसे अमीर वर्ग अमीर होता जा रहा है, गरीब वर्ग गरीब होता जा रहा है, तो यदि इन सभी को रोजगार की दृष्टि से समान कर दिया जाए तो आर्थिक समानता जो है वो हो जाएगी। आर्थिक समानता होने की वजह से लोकतंत्र की सफलता के लिए ये बहुत अच्छी परिस्थिति होगी। सामाजिक न्याय की स्थापना, सामाजिक न्याय जो है वह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थिति है। शिक्षित और जागरूक जनता, जनता जो है उसको जितना ज्यादा शिक्षित किया जाएगा तो वो अपने कार्यों को, अपने अधिकारों को अच्छे से जान पाएंगे, अपने कर्तव्यों के बारे में उनको नॉलेज होगी तो वो उस कार्य को कर भी पाएंगे। तो इसके लिए जनता को शिक्षित किया जाना चाहिए, जागरूक किया जाना चाहिए कि जो उदासीन मतदाता भी हैं वो अपना वोट जो है वो इस तरीके से नहीं दें कि हमारे लिए तो स्पेशल कुछ नहीं होगा, क्योंकि यदि हर एक व्यक्ति यही सोचने लग जाएगा तो लोकतंत्र जो है, जो हमारा राष्ट्र है, वह पूरी तरीके से भ्रष्ट हो जाएगा। तो इसके लिए जरूरी है कि जनता जो है वो जागरूक हो जाए। नेक्स्ट है जनमत का निर्माण। ये वही बात हो गई कि जो जनता है उसको अपने मत का जो इम्पोर्टेंस है वो उसे समझ में आ जाए। नागरिक नैतिक व राष्ट्रीय चरित्र, नागरिक नैतिक और राष्ट्रीय चरित्र, यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थिति उत्पन्न करती है। सत्ता का विकेंद्रीकरण तथा स्थानीय स्वशासन, जो मैंने आपको समझाया था कि सत्ता जो है वो एक हाथ में ना होकर इसका क्या है, विकेंद्रीकरण है। बताया था मैंने आपको कि सरपंच से लेकर और राष्ट्रपति तक सत्ता जो है उसका विकेंद्रीकरण है, यानी एक हाथ में नहीं है बल्कि सभी के सहयोग से जो हमारा लोकतंत्र है उसका निर्माण हुआ है।
उसके बाद है नागरिक स्वतंत्रताएं। नागरिकों को जो स्वतंत्रताएं दी गई हैं, अब कई लोगों को तो पता ही नहीं है कि हमारी स्वतंत्रताएं कौन-कौन सी हैं, ठीक है। तो उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है उनको शिक्षित करना, उनको जागरूक करना। तो उनकी जो स्वतंत्रताएं हैं उनको उन्हें बताया जाना चाहिए। इसके अलावा स्वतंत्रताओं के अलावा उन्हें उनके कर्तव्यों का किस प्रकार से पालन करना है यह भी उन्हें जानकारी होनी चाहिए। लिखित संविधान तथा लोकतांत्रिक परंपराएं, जो हमारा संविधान, जो लिखित संविधान है और लोकतांत्रिक जो परंपराएं हैं, यह भी लोकतंत्र की सफलता में अहम रोल निभाती हैं। नेक्स्ट है स्वतंत्र व शक्तिशाली न्यायपालिका। हमारी न्यायपालिका जो स्वतंत्र है, निष्पक्ष है, जहां पर वह आप ये भी देखते हैं कि लोकतंत्र में सरकार को निरंकुश सत्ता प्राप्त नहीं होती है, बल्कि उसे अनिवार्य रूप से संवैधानिक मर्यादाओं और सीमाओं को स्वीकारना होता है। तो लोकतंत्र की सफलता के लिए एक शक्तिशाली स्वतंत्र न्यायपालिका की स्थापना भी जरूरी है। नेक्स्ट है योग्य व निष्पक्ष कर्मचारी तंत्र। जो भी कर्मचारी तंत्र हो, जो भी कर्मचारियों का जो ग्रुप होता है, जो कि लोकतंत्र की सफलता के लिए उत्तरदायी होता है, तो वहां पर भी योग्य होने चाहिए, निष्पक्ष होने चाहिए। यानी कि एक दूसरे से जिस जिस प्रकार से हम देखते हैं कि कोई रिश्वत लेकर और फिर अधिकारी बन जाते हैं, इस पक्ष इस तरीके से नहीं होना चाहिए। जो कर्मचारी तंत्र है, जो कि लोकतंत्र में कार्य कर रहे हैं, वो भी क्या होने चाहिए, योग्य होने चाहिए, शिक्षित होने चाहिए और निष्पक्ष होने चाहिए। आधारभूत मामलों में राष्ट्रीय सहमति लोकतंत्र की सफलता के लिए अत्यंत जरूरी है कि आधारभूत मामलों पर समाज के जो बहुसंख्यक, अल्पसंख्यक वर्ग जो होते हैं और राजनीतिक दल होते हैं, इनकी सहमति हो। स्वस्थ व सुरक्षित दलीय व्यवस्था, जो भी राजनीतिक दल होते हैं वो सुरक्षित हों, स्वस्थ हों, यानी कि वो सभी तरीके से जो गुटबाजी है वो ना करें, सभी अपना अपना कार्य जो है वो अच्छे तरीके से करें, तो ये लोकतंत्र की सफलता के लिए भी आवश्यक परिस्थिति मानी जाती है। योग्य व निष्ठावान राजनेता, अब इसके लिए क्या शिक्षित राजनेता जो होते हैं वो लोकतंत्र को की सफलता के लिए अहम रोल निभाते हैं, क्योंकि नेता जो है वही प्रशासक का कार्य करता है, वही प्रशासन जो है वो चला रहा होता है, तो उसके लिए उसका शिक्षित होना भी बहुत जरूरी है। तो यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक बिंदु है। नेक्स्ट है सार्वजनिक हित की राष्ट्रीय योजनाएं। सार्वजनिक हित के लिए जो भी राष्ट्रीय योजनाएं चलाई जाती हैं तो वह भी अच्छे तरीके से कार्य करे, उसमें जो जनता है वह भी अपनी सहभागिता दिखाए और जो भी नेता हैं वो भी इसमें कार्य अच्छे से करे, तो यह भी लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक परिस्थितियां हो सकती हैं। तो इन सभी आवश्यक परिस्थितियों के बाद ही लोकतंत्र जो है वो सफल हो सकता है। तो आज हमने तीन प्रश्नों के माध्यम से अच्छे से समझा कि लोकतंत्र जो है उसके क्या फायदे हैं, लोकतंत्र में क्या हमें डिमेरिट दिखाई देते हैं और अगर हमें इसे सफल बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं। तो ये सभी जो है एक योग्य नागरिक के लिए भी आवश्यक है। तो ये आपके लिए भी जानना जरूरी है और एग्जाम के अकॉर्डिंग भी आपको ये जानना जरूरी है। क्लास टेंथ की पॉलिटी का चैप्टर नंबर टू, केंद्र सरकार। तो हमने लोकतंत्र का चैप्टर कंप्लीट किया सिलेबस के अकॉर्डिंग। बिल्कुल फर्स्ट टॉपिक आपका लोकतंत्र, उसके बाद केंद्र सरकार, राज्य सरकार, न्यायपालिका और उसके बाद स्थानीय स्वशासन यानी पंचायती राज व्यवस्था। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग यदि देखें तो ये जो चैप्टर्स हैं ये बिल्कुल नोट्स के रूप में ही आपके काम आएंगे। एक एक पॉइंट जो है ये बिल्कुल नोट्स के रूप में ही काम करता है। तो बहुत ही अच्छे से आपको समझना है। कोई भी आपका एग्जाम हो जहां आपके केंद्र सरकार टॉपिक दिया हो तो वहां ये टॉपिक इसमें से प्रश्न जो है वो आएंगे ही। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, सरकार का क्या अर्थ है? सरकार का क्या अर्थ है कि एक अमूर्त और अदृश्य संस्था होती है, इसे मूर्त रूप प्रदान करने वाली संस्था को ही सरकार कहा जाता है। सरकार के प्रमुख तीन अंग कौन से हैं? तो लास्ट क्लासेस में हमने सिक्स, सेवन्थ, एट्थ में हमने देखा है कि सरकार के तीन अंग होते हैं, वो है व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। व्यवस्थापिका जिसका काम होता है कानून बनाना, कार्यपालिका जिसका काम होता है कि उन कानूनों को लागू करना, और न्यायपालिका जो कि हमारी स्वतंत्र होती है, निष्पक्ष होती है। सरकार के तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। नेक्स्ट, व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है? व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है? तो देखिए सभी कुछ आपको पता है क्योंकि हम पिछली जो क्लासेस में कर चुके हैं वहां हम सभी चीज पढ़ चुके हैं, लेकिन क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी सी बदल जाएगी अब, जो कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग होगी। एग्जाम में इसी तरीके के प्रश्न पूछे जाएंगे। अब देखिए व्यवस्थापिका का गठन कितने स्तर पर होता है, तो ये आंसर आपको आता है, लेकिन इसकी जो भाषा है वो बदल गई है। व्यवस्थापिका का गठन जो है वो दो स्तर पर होता है, एक तो केंद्र स्तर पर और राज्य स्तर पर, संघीय व्यवस्थापिका और राज्य व्यवस्थापिका जिसे कहते हैं। क्वेश्चन फोर, संविधान में संघीय व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है। संविधान में संघीय व्यवस्थापिका यानी केंद्र व्यवस्थापिका को क्या कहा जाता है? संसद कहा जाता है, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा ये तीन प्रमुख अंग इसके माने जाते हैं। ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, संविधान के किस अनुच्छेद में व्यवस्था की गई है कि संघ की एक संसद होगी? देखिए बिल्कुल ये शब्द जो हैं बिल्कुल ऐसे ही आपको याद करने होंगे। कौन सा अनुच्छेद है जिसमें कहा गया है कि संघ की एक संसद होगी? अनुच्छेद 79। अनुच्छेद 79 में कहा है कि संघ की एक संसद होगी। तो देखिए कुछ अनुच्छेद जो हैं वो आपको याद नहीं होते हैं, लेकिन जो अनुच्छेद हम यहाँ इस चैप्टर में पढ़ेंगे उनको तो आपको याद ही करना पड़ेगा, क्योंकि आपके एग्जाम में इन बुक से ही क्वेश्चन आते हैं, तो सभी अनुच्छेदों को याद करना पॉसिबल भी नहीं हो पाता है। तो इसीलिए क्वेश्चन में की लैंग्वेज के द्वारा ही आप अनुच्छेद याद करेंगे, जिससे कि आपको वो चीज़ समझ में भी आएगी और अनुच्छेद इसी तरीके से याद आप हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन सिक्स है, संसद का निर्माण किनसे मिलकर होता है? संसद का निर्माण किनसे मिलकर होता है? तो संसद का निर्माण होता है राष्ट्रपति और दो सदन, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर होता है। लोकसभा संसद का कैसा सदन है? लोकसभा संसद का कैसा सदन है? तो यह एक तो प्रथम सदन है, निम्न सदन है क्योंकि उच्च सदन राज्यसभा है, और यह क्या है? लोकप्रिय सदन है क्योंकि जनता जो है वो प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर मत देती है और अपने जो प्रतिनिधि जो है वो चुनकर यहाँ भेजती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, लोकसभा के सदस्य कैसे निर्वाचित होते हैं? तो लोकसभा के सदस्य जो हैं वो कैसे निर्वाचित होते हैं? यह प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा वयस्क मताधिकार से होते हैं। वयस्क मताधिकार यानी कि जो जिनकी 18 वर्ष से अधिक उम्र होती है वो अपना मत देते हैं, वो जनता जो है वो अपना मत देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, मूल संविधान में लोकसभा के सदस्यों की संख्या संख्या कितनी थी? देखिए पूछा क्या है, मूल संविधान में जब संविधान बना था उस समय लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो इसका आंसर है 500 सदस्य। याद रखने हैं कितना, 500 सदस्य। लेकिन यदि अब पूछा जाए तो लोकसभा में सदस्यों की जो अधिकतम संख्या है वो 550 है। वर्तमान में कितनी है? 550। इससे पहले पाँच थी, लेकिन दो एंग्लो इंडियन जो कि अब हटा दिए गए हैं, तो अब कितनी है संख्या? 550। और मूल संविधान में 500 सदस्य थे।
लोकसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या जो है वो 550 हो सकती है, जिसमें से 530 सदस्य राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से होते हैं और 20 सदस्य संघीय क्षेत्रों से निर्वाचित होते हैं। तो पहले भी हम इन क्वेश्चंस जो हैं इसे कर चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 11, लोकसभा के सदस्य बनने की क्या योग्यताएं होती हैं? देखिए, पहली तो कि भारत का नागरिक हो, ये तो होना जरूरी है। उसके बाद लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आयु 25 वर्ष से अधिक, भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अंतर्गत लाभ के पद पर पदासीन ना हो और पागल व दिवालिया ना हो, ये सभी लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्यताएं होती हैं। यहाँ पर याद रखने वाली बात है 25 वर्ष। नेक्स्ट है लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो आंसर है 5 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 13, लोकसभा को समय से पूर्व भंग किसके द्वारा किया जा सकता है? हमें पता है लोकसभा जो है वो निम्न सदन है, क्योंकि इसे समय से पूर्व यानी 5 वर्ष होने से पहले भी भंग किया जा सकता है। तो किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? यह राष्ट्रपति के द्वारा भंग किया जा सकता है प्रधानमंत्री के परामर्श पर। देखिए, राष्ट्रपति जो, जो भी निर्णय लेते हैं उसमें जो मंत्रिपरिषद होती है, मंत्रिमंडल जो होती है, उसकी सलाह आवश्यक होती है। तो प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर ही राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा को भंग किया जा सकता है। क्वेश्चन 14, लोकसभा और राज्यसभा के अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? एक वर्ड आता है बुलाना यानी आहूत करना। लोकसभा और राज्यसभा के अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति द्वारा। किंतु लोकसभा की दो बैठकों में छह माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। तो जो संसद के सदन है उनके अधिवेशन किसके द्वारा बुलाए व स्थगित किए जाते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा। क्वेश्चन 15, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करेगी? तो यह किस अनुच्छेद में है? यह है अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार, अनुच्छेद 93 के अनुसार। इससे पहले हमने कौन सा अनुच्छेद पढ़ा था कि संविधान में 79 अनुच्छेद के अनुसार, अनुच्छेद 79 के अनुसार कि संघ की एक संसद होगी, ये हमने पढ़ा था। अब आपको याद हुआ होगा। नेक्स्ट आपको जो अनुच्छेद जो याद करना है वो है कि अनुच्छेद 93 के अनुसार लोकसभा अपने सदस्यों में से ही एक अध्यक्ष, जिसे स्पीकर कहेंगे, या लोकसभा अध्यक्ष कहेंगे और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करती है। ये आपको दोनों अनुच्छेद जो है वो आपको याद रखने हैं। तो जो क्वेश्चन आएँगे अनुच्छेद से रिलेटेड वो तो आपको याद ही रखने हैं। संविधान के अनुसार लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को किसके द्वारा निर्धारित वेतन और भत्ते प्राप्त होते हैं? तो ये डिसाइड करता है संसद। संसद द्वारा ही निर्धारित वेतन भत्ते प्राप्त करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। क्वेश्चन 17, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? उनको पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है? किसको? लोकसभा के अध्यक्ष को और उपाध्यक्ष को। इसका सही आंसर है कि लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों जो उस समय मौजूद हैं उनके बहुमत से प्रस्ताव पास होने पर वह प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम चौदह दिन पूर्व सूचना दी गई हो। तो इनको हटाने की प्रक्रिया कैसी है कि जो सदस्य होते हैं उनके बहुमत से प्रस्ताव पास होते ही लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटा दिया जाता है। लेकिन इसके लिए प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम चौदह दिन पहले सूचना देनी होगी। क्वेश्चन 18, लोकसभा की सभी बैठकों की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो अध्यक्षता जो है वो कौन करेगा? लोकसभा में से ही कोई सदस्यों द्वारा कोई एक अध्यक्ष जो है वो चुना जाता है जिसे स्पीकर कहते हैं। तो वही स्पीकर, वही लोकसभा अध्यक्ष जो है वो सभी बैठकों की अध्यक्षता करते हैं। नेक्स्ट है, कौन निर्णय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? कौन निर्णय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं? तो ये निर्णय करते हैं लोकसभा के अध्यक्ष। कौन करते हैं? लोकसभा के अध्यक्ष। टेंथ क्लास की पॉलिटी का सेकंड चैप्टर, केंद्र सरकार का सेकंड पार्ट। तो देखिए चैप्टर जो है वो काफी बड़ा है, मात्र तीन चैप्टर ही हैं आपके टेंथ क्लास में और आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बिल्कुल नोट्स के रूप में ही मैं आपको करवा रही हूँ। एक भी प्रश्न जो है वो आपके लिए ऐसा नहीं है कि आप उसको साइड में रख देंगे, हर प्रश्न जो है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। यदि वास्तव में आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल अच्छे से करना होगा। और चैप्टर काफी बड़ा है, इसीलिए एक ही पार्ट में ये संभव नहीं है इसको कराना, क्योंकि केंद्र सरकार जो है वो अपने आप में ही बहुत बड़ा है। इसमें हम संसद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, है ना, तो इन सभी के बारे में हम पढ़ते हैं, तो इसीलिए इसके जो है वो पार्ट बनेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन।
आज हम करने वाले हैं राज्यसभा से रिलेटेड सभी प्रश्न। भारतीय संसद का द्वितीय या उच्च सदन कौन सा है? भारतीय संसद का द्वितीय या उच्च सदन कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है राज्यसभा। यदि पूछा जाए कि भारतीय संसद का प्रथम या निम्न सदन कौन सा है तो उत्तर होगा आपका लोकसभा। क्वेश्चन नंबर टू, संविधान के अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? संविधान के अनुसार राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो इसका सही उत्तर है 250। वर्तमान में 245 है और जिसमें से 233 जो हैं वो राज्यों से और 12 सदस्य जो हैं वह राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। तो ये सभी राज्यसभा के सदस्यों की संख्या है। वहीं लोकसभा के सदस्यों की हमने बात की थी तो अधिकतम 550 सदस्य जो है वो होते हैं, जिसमें से जो दो सदस्य पहले शामिल थे उनको हटा दिया गया है। पहले पाँच सौ बावन थे और जो कि वर्तमान में 550 हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कौन करते हैं? तो देखिए राज्यसभा में जो 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं और ये सभी सदस्य जो है वो कला, साहित्य, विज्ञान, खेल, समाज सेवा, यहाँ के जो अनुभवी व्यक्ति होते हैं उनको मनोनीत करते हैं। कौन? राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। और यही 12 सदस्य जो हैं राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं जो, तो वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में शामिल नहीं होते हैं। नेक्स्ट है, राज्य विधानमंडल द्वारा कितने सदस्य राज्यसभा में निर्वाचित होते हैं? तो हमें पता है कि राज्यसभा के कुल सदस्य जो हैं वह 245 हैं वर्तमान में, जिसमें से 233 सदस्य राज्य विधानमंडल द्वारा और बाकी 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव किस पद्धति के अनुसार संघ के विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा किया जाता है? तो यहाँ एक प्रश्न तो यही बनता है कि राज्यसभा में जो सदस्य हैं वो कौन होते हैं? वो संघ के विभिन्न राज्यों और संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्य होते हैं। तो इनका चुनाव जो है वो होता है आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। कौन सी पद्धति से होता है? आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, राज्यसभा के सदस्यों की क्या योग्यताएं हैं? तो राज्यसभा के सदस्यों की क्या योग्यताएं हैं? पहले तो याद रखना है भारत का नागरिक हो, सेकंड पागल या दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पर आसीन ना हो, ठीक है। तो और उसके अलावा जिसकी उम्र 30 वर्ष या इससे अधिक हो वह राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो उनका कार्यकाल होता है छह वर्ष का। राज्यसभा जो एक स्थायी सदन है, उच्च सदन है, तो उनके सदस्यों का जो कार्यकाल है वो छह वर्ष का होता है और हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य जो है वो रिटायर्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, राज्यसभा में के कितने पदाधिकारी होते हैं? राज्यसभा के कितने पदाधिकारी होते हैं? तो इसका आंसर है वहां पर दो पदाधिकारी होते हैं, एक होते हैं सभापति और एक होते हैं उपसभापति। राज्यसभा के जो पदाधिकारी होते हैं वो दो होते हैं, सभापति और उपसभापति। सभापति जो होते हैं वह तो हमारे जो उपराष्ट्रपति होते हैं वही राज्यसभा के सभापति कहलाते हैं, और उपसभापति जो होते हैं वो राज्यसभा के सदस्यों में से ही जिसे बनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? तो भाई राज्यसभा जो है वो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, राज्यसभा में उपसभापति कौन होता है? तो सभापति हमने जाना कि उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के सभापति होते हैं, जो कि राज्यसभा के सदस्यों में से नहीं आते हैं, ठीक है, याद रखना है। लेकिन जो उपसभापति होते हैं वो राज्यों में से, राज्यसभा अपने सदस्यों में से किसी एक को छह वर्ष के लिए उप, उपसभापति निर्वाचित करती है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि हम यदि लोकसभा की बात करते हैं तो वहां हमने देखा कि अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो है वो लोकसभा जो है वह अपने सदस्यों में से ही किसी को बनाती है, लेकिन राज्यसभा में केवल उपसभापति को ही बनाया जा रहा है सदस्यों में से, राज्यसभा के सदस्यों में से, और सभापति तो हम जानते हैं उपराष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन, विधायी शक्तियों का क्या कार्य है? विधायी, ये बात हम बहुत पहले से जानते हैं कि विधायी मतलब कानून, तो विधायी शक्ति का कार्य क्या होगा? कानून का निर्माण करना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संसद को किन सूची में कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है? संसद यानी केंद्र को किन सूची पर कानून बनाने का अधिकार है? तो हमारी जो केंद्र है वह संघ सूची और समवर्ती सूची, इन दोनों पर कानून बना सकती है। वहीं हम राज्यों के विधानमंडल की बात करें तो वह राज्य सूची और समवर्ती सूची इन दोनों पर कानून बनाती है, ठीक है। तो याद रखना है समवर्ती सूची पर केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बना सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, संविधान में संशोधन का प्रस्ताव का अधिकार किसे है? संविधान में यदि संशोधन का प्रस्ताव है तो यह अधिकार जो है वो संसद को है, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों शामिल हैं। क्वेश्चन 15, राष्ट्रीय वित्तीय का पूर्ण अधिकार किसे है? पूर्ण अधिकार राष्ट्रीय वित्तीय का, तो यह अधिकार है भारतीय संसद को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, प्रतिवर्ष वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तावित बजट राष्ट्रीय आय व्यय का लेखा किस सदन की स्वीकृति के बिना आय व्यय संबंधी कार्य नहीं किया जा सकता? तो प्रतिवर्ष जो वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तावित बजट होता है वो किस सदन की स्वीकृति के बिना स्वीकार नहीं किया जा सकता, संबंधित कार्य नहीं किया जा सकता? तो यह है लोकसभा। लोकसभा की स्वीकृति जो है वो जरूरी है बजट में, वित्त मंत्री द्वारा जो प्रस्तावित बजट होता है उसमें। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, संविधान के अनुसार संघीय कार्यपालिका यानी कि हमारी मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होगी? तो हमारी जो मंत्रिमंडल है, कार्यपालिका जो है वह संसद के प्रति उत्तरदायी होती है और विशेषकर वह लोकसभा, व्यवहार में वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 18, मंत्रिमंडल कब तक अपने पद पर रह सकता है? देखिए मंत्रिमंडल जो है वो कब तक अपने पद पर रह, रह सकता है, जो कि लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, तो लोकसभा का विश्वास प्राप्त होता है तब तक वह अपने पद पर रह सकता है। यदि अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में आता है तो पूरी मंत्रिमंडल प्रधानमंत्री सहित सभी अपने पद से इस्तीफा दे देते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 19, संसद को निर्वाचन संबंधी शक्तियां किस अनुच्छेद में है? संसद की जो निर्वाचन संबंधी शक्तियां हैं वह किस अनुच्छेद में है? तो इसका सही उत्तर है अनुच्छेद 54। ठीक है, पिछले वीडियो में हमने दो अनुच्छेद किए थे, यदि आपने नहीं पढ़ा है लास्ट वीडियो तो पढ़िएगा उसको, वहां हम दो अनुच्छेद कर चुके थे। यहाँ हमने इस अनुच्छेद की बात की है अनुच्छेद 54। ठीक है, तो लगभग हर वीडियो में दो अनुच्छेद जो है उनके बारे में हम बात करेंगे, जिससे आपको उस चीज को याद करने में भी आसानी रहेगी कि उससे संबंधित क्या बात यहाँ रखी गई है, क्योंकि सभी अनुच्छेदों को एक साथ याद रखना इतना पॉसिबल नहीं होता है। तो इसी तरीके से आप याद रखिएगा, जिससे कि स्टेटमेंट जो है उसके साथ याद रखेंगे तो वो चीज याद रहती है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस अनुच्छेद के अनुसार संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करते हैं? तो देखिए उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कौन कर रहे हैं? उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कर रहे हैं लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत वो बारह सदस्य। तो यह हमें मिलता है अनुच्छेद छियासठ में, ठीक है। एक और अनुच्छेद हमें याद करने को मिला कि अनुच्छेद छियासठ जो है वहां उपराष्ट्रपति के निर्वाचन की बात लिखी हुई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी वन, राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों पर महाअभियोग का प्रस्ताव का अधिकार किस सदन की स्वीकृति पर है? राष्ट्रपति और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इन दोनों पर महाअभियोग का प्रस्ताव का अधिकार किस सदन की स्वीकृति पर है? तो यह है राज्यसभा और लोकसभा, यानी संसद की स्वीकृति पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी टू, उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो हमें पता लगेगा कि उपराष्ट्रपति जो राज्यसभा के राज्यसभा में से ही चुनकर आए हैं, ठीक है ना, राज्यसभा से ही निर्वाचित। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो हमें पता है उपराष्ट्रपति जो है वह किस सदन के हैं? उपराष्ट्रपति राज्यसभा के हैं। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव पहली बार किस सदन में आएगा? तो हमें पता है कि उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा के सभापति होते हैं, तो वह राज्यसभा में सबसे पहले ये प्रस्ताव आएगा। यदि उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव आएगा वो सबसे पहले राज्यसभा में आएगा, उसके बाद लोकसभा में आएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राज्यसभा को कौन से दो विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है? राज्यसभा को ऐसे कौन से विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है? देखिए अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार और अनुच्छेद तीन सौ बारह के अनुसार, पहले तो ये याद रखना है कि अनुच्छेद दो सौ उनचास और तीन सौ बारह के अनुसार राज्यसभा को दो विशेष अधिकार हैं जो लोकसभा को नहीं है, ठीक है, याद हो गए आपको अनुच्छेद दो सौ उनचास और अनुच्छेद तीन सौ बारह। अब देखते हैं इनमें क्या है। अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार राज्यसभा में उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित कर सकती है। वह राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद को मिल जाता है, ठीक है। हमें पता है कि राज्य सूची पर राज्य कानून बना सकता है, ठीक है, और केंद्र सूची जिस पर केंद्र कानून बनाती है। लेकिन राज्य सूची, राज्य यदि चाहता है तो राज्यसभा में उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से राज्य सूची के किसी विषय को यदि राष्ट्रीय महत्ता देनी है तो राज्य जो है वह संसद को यह अधिकार दे सकता है कि वह इस पर कानून बना सके। ठीक है, तो यह अधिकार किसको है? केवल राज्यसभा को। अनुच्छेद 312 में है कि राज्यसभा का दो तिहाई बहुमत से ही जो अखिल भारतीय सेवाएं हैं, आईएएस, आईएफएस, ठीक है, अखिल भारतीय सेवाएं जो हैं वो स्थापित करने का अधिकार यह भी केंद्र सरकार को दे सकती है। कौन दे सकती है? राज्यसभा। ठीक है, याद रखना है। तो ये दोनों अधिकार जो है वो राज्यसभा को है, जिसको कि वह कानून बनाने के लिए संसद को सौंप सकती है। टेंथ क्लास का सेकंड चैप्टर का थर्ड पार्ट, दो पार्ट जो है वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने राज्यसभा और लोकसभा के बारे में जाना। आज हम करेंगे जिसमें हम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में जानेंगे। क्वेश्चन वन, संविधान के किस अनुच्छेद में उपलब्ध है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? तो ये अनुच्छेद आपको याद रखना है कि अनुच्छेद बावन में हमें यह मिलता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। संविधान के अनुच्छेद बावन में उपलब्ध है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, किस अनुच्छेद में है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी? देखिए अनुच्छेद बावन हमें यह पता चलता है वहां कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। तो अनुच्छेद तिरपन जो है उसमें यह उल्लेखित है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। दोनों की ही भाषा बदल गई है, दोनों याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, कार्यपालिका का औपचारिक या वैधानिक या नाममात्र का प्रधान कौन होता है? तो हम कई बार ये देख चुके हैं कि कार्यपालिका का औपचारिक या वैधानिक या नाममात्र का प्रधान कौन होता है, तो वो होते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रपति जो होते हैं वो कार्यपालिका के नाममात्र के प्रधान होते हैं और कार्यपालिका का जो वास्तविक प्रधान है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान की संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? संविधान की संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? तो देखिए कार्यपालिका में जो संघीय कार्यपालिका में उसमें होते हैं राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद व भारत का महान्यायवादी। ठीक है, संघीय कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद व भारत का महान्यायवादी।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रपति पद के लिए क्या उम्र होनी चाहिए? राष्ट्रपति पद के लिए क्या उम्र होनी चाहिए? तो उसके लिए उम्र होनी चाहिए 35 वर्ष। वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, ठीक है। याद रखना है, लोकसभा का सदस्य नहीं पूछा है, यहाँ है कि लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो, ठीक है। और उम्र क्या होनी चाहिए? 35 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राष्ट्रपति भारतीय संसद और राज्यों के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, यह कथन कितना सत्य है? तो देखिए, जो हमने देखा कि राष्ट्रपति के लिए उम्र कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष होनी चाहिए, लेकिन लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, तो इसीलिए ये प्रश्न है कि भारतीय संसद तथा राज्यों के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, वो तो केवल क्या लोकसभा के सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, ठीक है। तो ये कथन जो है वो पूर्णतः सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन शामिल होते हैं? तो कौन-कौन शामिल होंगे? संसद के दोनों सदन, लोकसभा और राज्यसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो शामिल होंगे, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे, व संघीय क्षेत्र की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस संविधान संशोधन द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में संघीय क्षेत्रों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे? तो वो कौन सा संविधान संशोधन है जिसमें यह उल्लेखित है कि राष्ट्रपति के चुनाव में संघीय क्षेत्रों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे? तो यह वर्णित है सत्तरवां संविधान अनुच्छेद उन्नीस सौ बानवे। राष्ट्रपति के चुनाव की क्या पद्धति है? राष्ट्रपति के चुनाव की क्या पद्धति है? तो यह है एकल संक्रमणीय मत पद्धति और अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है गुप्त मतदान द्वारा। यहाँ पर हम प्रत्यक्ष रूप से मतदान नहीं करते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में, ठीक है। तो याद रखना है अप्रत्यक्ष निर्वाचन, एकल संक्रमणीय मत पद्धति और गुप्त मतदान के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव होता है। क्वेश्चन 11, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति द्वारा संविधान का उल्लंघन किए जाने पर उसे महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है? तो महाभियोग का जो प्रावधान है, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है वह वर्णित है अनुच्छेद 61 में। याद रखना है राष्ट्रपति के बारे में हम तीन अनुच्छेद देख चुके हैं, जिसमें हमने अनुच्छेद बावन में देखा कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन में हमने देखा कि जो कार्यपालिका की जो शक्ति है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। अब हम देख रहे हैं अनुच्छेद इकसठ, जिसमें देख रहे हैं कि राष्ट्रपति के महाभियोग, राष्ट्रपति के ऊपर जो महाभियोग लगता है तो उसके बारे में कहाँ उल्लेखित है? अनुच्छेद 61 में।
क्वेश्चन ट्वेल्व, राष्ट्रपति के महाभियोग में कितने सदस्य भाग लेते हैं? तो कितने सदस्य भाग लेंगे? यहाँ पर संसद के जो समस्त सदस्य हैं उनकी संख्या के एक बट्टा चार सदस्यों के हस्ताक्षर जो हैं वो राष्ट्रपति के महाभियोग में होते हैं। राष्ट्रपति के महाभियोग में प्रस्ताव कौन सा सदन ला सकता है? राष्ट्रपति के महाभियोग में प्रस्ताव जो है वो कौन सा सदन ला सकता है? तो देखिए कोई भी सदन ला सकता है, चाहे वो लोकसभा हो या राज्यसभा हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति इन दोनों का ही कार्यकाल कितने समय का होता है? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति इन दोनों का ही कार्यकाल का जो समय है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, राष्ट्रपति किन अधिकारियों को नियुक्त करता है? तो किस किस की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा होती है? देखिए यहाँ प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं, प्रधानमंत्री की सलाह से जो अन्य मंत्री हैं उनकी करते हैं, राज्यों के राज्यपाल की करते हैं। देखिए राज्यों के राज्यपाल की करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति जो है वो राज्यों के जो राज्यपाल हैं उन्हें शपथ नहीं दिलाते हैं, ये याद रखना है, ठीक है। उच्च न्यायालय व सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति करते हैं, महालेखा परीक्षक की करते हैं, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की करते हैं और विदेशों में जो राजदूत होते हैं इनकी सबकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो दोनों की संयुक्त बैठक बुलाने का कार्य करते हैं राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मंत्री परिषद के सदस्यों के बीच विभागों का वितरण कौन करते हैं? तो कौन-कौन से मंत्रियों को कौन-कौन सा विभाग दिया जाएगा? तो यह वितरण कर, करते हैं राष्ट्रपति, और किसकी सलाह पर? कार्यपालिका की सलाह पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत की समस्त सेनाओं का प्रधान सेनापति या प्रमुख कौन होगा? तो कौन होता है? भारत की समस्त सेनाओं का प्रधान सेनापति होता है राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में कानून बना, बनाने की शक्ति किसको प्राप्त है? प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में कानून बनाने की शक्ति किसको प्राप्त है? तो यह प्राप्त है संसद को। संसद को प्राप्त है प्रतिरक्षा सेवाओं, युद्ध और शांति आदि के विषय में वो कानून बनाती है, लेकिन जो स्वीकृति जो है वो संसद की मिलने पर घोषणा युद्ध की कौन करेंगे? राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, संसद का अधिवेशन बुलाना जिसे हम कहते हैं आहूत करना, वह समाप्ति यानी सत्रावसान, और लोकसभा को निश्चित समय से पहले ही भंग कर देना, ये कौन कर सकते हैं? ये कर सकते हैं राष्ट्रपति, लेकिन अकेले राष्ट्रपति की सहमति नहीं होती है, वह प्रधानमंत्री की सलाह पर ही लोकसभा भंग करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, राज्यसभा के 12 सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार किसे है? तो ये हम कर चुके हैं कि 12 सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति को है राज्यसभा में। क्वेश्चन नंबर 22, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके पद का कार्यभार कौन संभालता है? तो कौन संभालेगा? राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके पद का कार्यभार संभालते हैं उपराष्ट्रपति, जो कि राज्यसभा के सभापति होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, संसद द्वारा स्वीकृत प्रत्येक विधेयक कानून का रूप कब ग्रहण करेगा? संसद द्वारा स्वीकृत, संसद जब स्वीकृत करती है तो वो विधेयक होता है, लेकिन वो विधेयक जो है वो कानून तब बन सकता है जब राष्ट्रपति उस पर सिग्नेचर कर दें, ठीक है। तो राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद वो विधेयक जो है वो क्या बन जाता है? कानून बन जाता है। नेक्स्ट है, अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? अब एक और अनुच्छेद जो है वो आपको याद करने को यहाँ मिलेगा कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति जो है वो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 123 के अंतर्गत है, ठीक है। अनुच्छेद 123 के अंतर्गत अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। और जहीं जहां हम राज्यपाल की बात करेंगे तो अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल जो है वो अध्यादेश जारी कर सकता है। देखिए क्वेश्चन आ गया है कि राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो मैंने आपको बताया कि अनुच्छेद 213, अनुच्छेद 213 के अंतर्गत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, अध्यादेश कब जारी होता है? कब होता है अध्यादेश जारी? देखिए जब संसद का अधिवेशन ना हो, जब संसद का अधिवेशन ना चल रहा हो तब अध्यादेश जारी होता है। तो हमने देखा राष्ट्रपति जो हैं वो 123 अनुच्छेद के तहत और राज्यपाल जो हैं वह 213 के तहत अध्यादेश जारी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27, अध्यादेश संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के कितने समय तक लागू रहेगा? यह संसद के अधिवेशन प्रारंभ होने के 6 सप्ताह तक ही लागू रहेगा। क्वेश्चन 28, किसकी अनुमति के बिना कोई धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित नहीं हो सकता? किसकी अनुमति के बिना कोई धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित नहीं हो सकता? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन 29, अनुच्छेद तीन सौ बावन में क्या उल्लेखित है? तो इसका आंसर है कि राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा मंत्रिमंडल लिखित रूप में राष्ट्रपति को परामर्श दे। तो हमें क्या मिलता है अनुच्छेद तीन सौ बावन में? हमें मिलता है कि राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा जो है वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 30, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में क्या वर्णित है? तो राष्ट्रपति जो है वो आपातकाल की घोषणा करते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत।
356 के तहत जो है वो राज्यों में आपात की स्थिति होती है। राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने से उत्पन्न संकटकालीन व्यवस्था होने पर राष्ट्रपति शासन लग जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, अनुच्छेद 360 क्या है? अनुच्छेद 360 है वित्तीय संकट या वित्तीय आपातकाल की घोषणा, जो अब तक एक बार भी नहीं लगी है। वित्तीय संकट या वित्तीय आपातकाल की घोषणा जो है वो अनुच्छेद 360 के अंतर्गत की जाती है। क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू का नेक्स्ट पार्ट। तो लास्ट वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं तो देखिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है ये चैप्टर, क्योंकि हम बात कर रहे हैं केंद्र सरकार की, जिसमें हम राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति ये हम कर चुके हैं। आज हम करने वाले हैं उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से संबंधित सभी प्रश्न। चलिए स्टार्ट करते हैं। उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत उपराष्ट्रपति के पद की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, उपराष्ट्रपति बनने के लिए क्या उम्र होती है? क्या उम्र होनी चाहिए उपराष्ट्रपति बनने के लिए? तो इसका आंसर है कि कम से कम 35 वर्ष उसकी उम्र जो है वो होनी चाहिए। देखिए, उपराष्ट्रपति बनने के लिए और राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष होनी चाहिए, लेकिन अंतर सिर्फ इतना है कि राष्ट्रपति के लिए वह लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो। इसी तरीके से उपराष्ट्रपति बनने के लिए वह राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य हो। ठीक है, राज्यसभा का सदस्य नहीं, राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? कैसे होता है उपराष्ट्रपति का निर्वाचन? संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक से होता है। आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति और गुप्त मतदान द्वारा उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मत कौन-कौन करते हैं? संसद के दोनों सदन करते हैं, और यहाँ पर जो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत 12 सदस्य होते हैं वो भी पार्टिसिपेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो अब तक हम ये याद कर चुके हैं कि राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति, किंतु वह राज्यसभा का सदस्य नहीं होने से मत का अधिकार नहीं रखते हैं। ठीक है, क्योंकि वह राज्यसभा के सदस्य बनने योग्य हों तो वो उपराष्ट्रपति बनते हैं, लेकिन राज्यसभा का सदस्य नहीं होते हैं, इसीलिए उन्हें वोट का अधिकार नहीं होता है। लेकिन जब किसी विषय पर कोई बहस होती है तो वह पक्ष और विपक्ष इसके बारे में बराबर निर्णायक विचार देने का अधिकार उपराष्ट्रपति को रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, राष्ट्रपति के परामर्श को मंत्रिमंडल तक कौन पहुंचाता है? राष्ट्रपति के परामर्श को मंत्रिमंडल तक कौन पहुंचाता है? इसका सही आंसर है प्रधानमंत्री, यानी कि प्रधानमंत्री जो है वो राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल इनके बीच कड़ी का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में सहायता एवं परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। तो यह किस अनुच्छेद में उपबंधित है? तो एक और अनुच्छेद आपको याद करने को मिलता है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, जिनके हेड होंगे प्रधानमंत्री। तो यह है अनुच्छेद चौहत्तर के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होगी? अभी हमने अनुच्छेद चौहत्तर देखा था, अब हमने देखा है अनुच्छेद पिचहत्तर, जिसमें है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति। आज हमने देखिए तीन अनुच्छेद के बारे में पढ़ा है और लास्ट वीडियो में हमने दो अनुच्छेद के बारे में पढ़ा था। तो इसी तरीके से अनुच्छेद जो है वो आपको लर्न होंगे। देखिए हम कर चुके हैं कि अनुच्छेद बावन में भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद तिरपन में संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, ठीक है। और उसके बाद हमने देखा कि उपराष्ट्रपति के पद की बात हमने अनुच्छेद तिरसठ में देखी। अनुच्छेद चौहत्तर में राष्ट्रपति को परामर्श देने के लिए मंत्री परिषद होगी, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा। अनुच्छेद पचहत्तर में हमने देखा कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। तो अब ये अनुच्छेद आपको लर्न हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए क्या आवश्यक है? मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए क्या आवश्यक है? तो इसका आंसर है कि मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए उसका संसद सदस्य बनना जरूरी है, ठीक है। संसद के किसी सदन का सदस्य होना आवश्यक है। यदि कोई व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदस्य नहीं है तो उसे छह महीने के अंदर ही संसद का सदस्य बनना अनिवार्य है, ठीक है। तो जरूरी क्या है? संसद का सदस्य बनना अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मंत्रियों को शपथ कौन दिलाते हैं? कौन दिलाएँगे मंत्रियों को शपथ? मंत्रियों को शपथ दिलाते हैं राष्ट्रपति, ठीक है। राष्ट्रपति के समक्ष प्रधानमंत्री जो मंत्रियों के हेड हैं उनके सहित प्रत्येक मंत्री को पद और गोपनीयता की शपथ लेनी होती है, ठीक है। तो दो शपथ जो हैं वो लेंगे राष्ट्रपति के समक्ष, प्रधानमंत्री और उनकी मंत्रिमंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना होता है? मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका आंसर है कि सामान्यतः पांच वर्ष का होता है, लेकिन यह निश्चित नहीं होता है क्योंकि हमें पता है कि लोकसभा जो है वो अस्थायी सदन है और कभी भी भंग हो जाता है। यदि संसद का विश्वास प्रस्ताव नहीं होगा तो वो भंग हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए मंत्रिपरिषद का कार्यकाल जो है वो संसद का विश्वास प्रस्ताव प्राप्त होने तक बने रहते हैं, तो वो सामान्यतः पांच वर्ष होता है या निश्चित नहीं। इन दोनों ऑप्शन में से आपको, इन दोनों लाइनों में से आपको ऑप्शन में मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, मंत्रियों के वेतन भत्ते का निर्धारण कौन करते हैं? मंत्रियों के वेतन भत्ते का निर्धारण करती है हमारी संसद। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मंत्रिमंडल में कौन से मंत्री आते हैं? देखिए एक शब्द है मंत्रिमंडल और एक होता है मंत्रिपरिषद। मंत्रिमंडल में कौन से मंत्री आते हैं? इसमें आते हैं कैबिनेट मंत्री, जैसे गृह मंत्री, वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री, रेल मंत्री, ठीक है। तो ये मंत्री आते हैं मंत्रिमंडल यानी कैबिनेट मंत्री, ठीक है। तो मंत्रिमंडल में कैबिनेट आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अब हमने मंत्रिमंडल देखा तो मंत्री परिषद में कौन-कौन आएंगे? तो इसमें देखिए जो कैबिनेट मंत्री होते हैं वो भी आते हैं, राज्य मंत्री भी आते हैं और इनकी हेल्प करने के लिए उपमंत्री भी होते हैं। और वहीं मंत्रिमंडल में हमने देखा केवल कैबिनेट मंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय किसे कहा जाता है? अब ये लाइन जो है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी यदि आपने टेंथ क्लास की पॉलिटी नहीं देखी है, क्योंकि आपको लाइन जो है वो हर जगह नहीं मिलती है। अगर ये, यदि आप ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो वहीं आपको ये मिलेगी। भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। मंत्रिमंडल जो है यानी कैबिनेट, इसे कहा जाता है भारतीय शासन व्यवस्था का हृदय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? आंसर है लोकसभा। लोकसभा के प्रति मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होती है। मूल रूप से सर्वोच्च न्यायालय के लिए कितने न्यायाधीश की व्यवस्था की गई है? अब यहाँ पर इसकी लैंग्वेज को अच्छे से समझना है। यहाँ पूछा है सर्वोच्च न्यायालय के लिए कितने न्यायाधीश की व्यवस्था की गई थी, कब? मूल रूप से, ठीक है, प्रारंभ में। तो आंसर है एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, संविधान के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन निश्चित करने का अधिकार किसे दिया गया है? तो देखिए जब हम मंत्रियों की बात करते हैं कि उनके वेतन भत्ते जो है वो संसद डिसाइड करती है, इसी तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट है उसके न्यायाधीश के जो वेतन निश्चित करने का अधिकार वो भी हमारी संसद को प्राप्त है। नेक्स्ट पार्ट करेंगे सेकंड चैप्टर का। इसके बाद केवल एक चैप्टर आपका रह जाएगा, थर्ड चैप्टर, उसे भी हम कर लेंगे जिससे कि आपकी सिक्स से टेंथ तक की पूरी कंप्लीट हो जाएगी।
चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन वन। वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति किस व्यवस्था से की जाती है? तो वो कौन सी व्यवस्था से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है? तो वह व्यवस्था कहलाती है कॉलेजियम व्यवस्था। ठीक है, कॉलेजियम व्यवस्था से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। अब ये कॉलेजियम व्यवस्था क्या होती है जान लेते हैं इसको, जिसके अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चार वरिष्ठ न्यायाधीशों का एक समूह होता है। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और चार वरिष्ठ न्यायाधीशों का एक समूह होता है जो कि राष्ट्रपति को नाम प्रस्तावित करते हैं और राष्ट्रपति इन्हीं नामों में से न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? देखिए, हम लास्ट चैप्टर्स जो कर चुके हैं, हमने सिक्स सेवन्थ एट्थ जो किए हैं वहाँ हम इनकी बात कर चुके हैं। तो यदि यहाँ प्रश्न जो है वो नहीं आता है कोई, इसका मतलब मैं उन्हें पहले करवा चुकी हूँ, तो आप उन वीडियोस को देखिएगा जिससे कि आपके नोट्स बनाने में आपको काफी मदद मिलेगी। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने की क्या योग्यता होती है? कि वह किसी हाई कोर्ट में लगातार दस वर्ष तक अधिवक्ता हो और पांच वर्ष तक किसी उच्च न्यायालय में न्यायाधीश रहा हो, तो वह सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश बन सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश कितने वर्ष तक अपने पद पर रह सकता है? तो कितने वर्ष तक वह अपने पद पर रह सकता है? तो वह है उसकी उम्र पैंसठ वर्ष। ठीक है, पैंसठ वर्ष तक सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद पर रह सकता है। तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि उच्च न्यायालय का न्यायाधीश जो है वो कितने वर्ष तक अपने पद पर रह सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, मुख्य न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीश को कितना वेतन मिलता है? मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश को कितना वेतन मिलता है? तो देखिए, मुख्य न्यायाधीश को एक लाख रुपए मासिक वेतन मिलता है। ठीक है, मंथली पेमेंट कितनी है? एक लाख। वहीं अन्य न्यायाधीशों की बात करें तो उनको नब्बे हजार रुपए पर मंथ मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, किस अनुच्छेद में है कि सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है? तो अब हम बहुत सारे अनुच्छेद जो है वो लर्न कर चुके हैं जो कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग थे। आज दोबारा से नया अनुच्छेद, किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है? तो यह लिखा है अनुच्छेद 130। ठीक है, 130 अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय का प्रधान कार्यालय दिल्ली में है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का अंतिम अपीलीय न्यायालय कौन सा है? ठीक है, तो अंतिम अपीलीय न्यायालय कौन सा है जिसमें हम अंतिम अपील कर सकते हैं? यदि जिला न्यायालय में हमारी बात नहीं हो पाती है, उसके बाद उच्च न्यायालय में हम अपील करते हैं और वहां भी हमारी बात नहीं बन पाती है, तो अंतिम अपीली न्यायालय है सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट।
क्वेश्चन नंबर सेवन, सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन कौन से अधिकार आते हैं? तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन कौन से आते हैं? फर्स्ट है प्रारंभिक एकमेव अधिकार और दूसरा है समवर्ती क्षेत्राधिकार। प्रारंभिक एकमेव क्षेत्राधिकार कौन से होते हैं? जिसमें एक राज्य और दूसरे राज्य के बीच यदि विवाद हो जाता है तो इन विवादों की सुनवाई जो है वो केवल सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार में होती है। नेक्स्ट समवर्ती क्षेत्राधिकार, जिसमें मौलिक अधिकार से संबंधित यदि विवाद होते हैं तो वह अधिकार भी सर्वोच्च न्यायालय को है। तो याद रखना है, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में दो तरीके के अधिकार आएंगे, प्रारंभिक एकमेव अधिकार और समवर्ती क्षेत्राधिकार। वहीं सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में एक होते हैं प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, दूसरे होते हैं अपीलीय क्षेत्राधिकार। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन में अपीलीय क्षेत्राधिकार के बारे में भी बात करेंगे। तो ये जो अधिकार हैं ये आपको बहुत जानने जरूरी है कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं और अपीलीय में कौन से आते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं? सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार में कौन से अधिकार आते हैं? तो देखिए, तीन तरीके के अपीलीय क्षेत्राधिकार आते हैं सर्वोच्च न्यायालय के अंतर्गत, जिन्हें हम अनुच्छेद 132, अनुच्छेद 133 और अनुच्छेद 134 के अंतर्गत देखते हैं। फर्स्ट है संवैधानिक, ये संवैधानिक अधिकार। संविधान की व्याख्या से संबंधित यदि कोई कानून है तो यह अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को। दीवानी, हमें पता है दीवानी और फौजदारी जो है वो कानून कौन से होते हैं। तो दीवानी कानून जिसमें जमीनी विवाद जो कि बीस हजार से अधिक की राशि के हों, तो यह अधिकार जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। सर्वोच्च न्यायालय इन इन जो विवाद का निपटारा जो है वो करता है। ठीक है, नेक्स्ट है फौजदारी। उच्च न्यायालय में, उच्च न्यायालय ने यदि मृत्युदंड दे दिया है तो सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील करते हैं। तो अब सर्वोच्च न्यायालय को अधिकार है कि यदि उच्च न्यायालय ने मृत्युदंड दे दिया है तो व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील कर सकता है। तो ये अधिकार किसके पास है? यह अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय के पास। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को अधिकार है कि वह सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध अपने यहाँ अपील की अनुमति दे सकता है? तो यदि कोई व्यक्ति सैनिक न्यायालय में खुश नहीं है निर्णयों से तो वह सर्वोच्च न्यायालय में जाकर अपील कर सकता है और इस अपील की अनुमति जो है वो सर्वोच्च न्यायालय देता है। यह लिखा है अनुच्छेद 136 के अंतर्गत। ठीक है, तो हमने अभी देखा अनुच्छेद 132, 133 और 134, जिसमें हमने सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय अधिकार देखे। उसके बाद अनुच्छेद 136 में हमने देखा कि सैनिक न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध अपने यहाँ अपील की अनुमति दे सकता है सर्वोच्च न्यायालय।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकते हैं? तो वह है अनुच्छेद 143, 143। देखिए राष्ट्रपति जो हैं वो अनुच्छेद 143 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकते हैं, लेकिन वो इसके लिए बाध्य नहीं है। यदि वह परामर्श मांगते हैं तभी वह परामर्श जो है वो सर्वोच्च न्यायालय उनको दे सकता है, लेकिन इसके लिए उन्हें बाध्य नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अब ये अभिलेख न्यायालय क्या होता है तो इसके बारे में हम लास्ट क्लासेस में बात कर चुके हैं। तो इसका उल्लेख जो है वो किस अनुच्छेद में है? तो अभिलेख न्यायालय का उल्लेख है एक सौ उनतीस में। किसमें? अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अंतर्गत अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का रक्षक है। भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकार जो हैं उनको संरक्षण प्राप्त किससे है? सर्वोच्च न्यायालय से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13, न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए कितने लेख जारी कर सकता है? न्यायालय मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए कितने लेख जारी कर सकता है या कितनी रिट जो है वो जारी कर सकता है? तो पांच प्रकार की रिट होती है जो हम बात कर चुके हैं पिछली जो क्लासेस थी उसमें। फर्स्ट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, सेकंड है परमादेश, थर्ड है प्रतिवेद, उसके बाद है अधिकार परीक्षा और लास्ट है उत्प्रेक्षण। बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिवेद, प्रतिवेद, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, कानूनों की वैधानिकता की जांच करने की शक्ति किसे प्राप्त है? कानूनों की वैधानिकता की जांच करने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो यह प्राप्त है सर्वोच्च न्यायालय को। ठीक है, कानूनों की जो वैधानिकता की जांच जो है वह कौन कर सकता है? सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, सर्वोच्च न्यायालय के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघीय तथा राज्य सरकारों द्वारा निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार है? पूछा जा सकता है कि सर्वोच्च न्यायालय को पुनरावलोकन का अधिकार जो है वो किस अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो यह है अनुच्छेद 131 के अंतर्गत संघीय सरकार और अनुच्छेद 132 के अंतर्गत राज्य सरकारों द्वारा जो निर्मित विधियों के पुनरावलोकन का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, मंत्रिमंडल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य जो है वो क्या है? मंत्रिमंडल का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? तो इसका आंसर है राष्ट्रीय नीति जो निर्धारित करना, ये सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। ठीक है, मंत्रिमंडल के बहुत सारे कार्य होते हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण कार्य यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आप टिक करेंगे राष्ट्रीय नीति निर्धारित करना। राज्य सरकार का टॉपिक आपकी पॉलिटी का क्लास टेंथ का थर्ड चैप्टर, ये आपका अंतिम चैप्टर होगा पॉलिटी का, और इसके साथ ही पॉलिटी आपकी समाप्त हो जाएगी। आज हम फर्स्ट पार्ट करेंगे, इसके दो तीन पार्ट और बनेंगे क्योंकि राज्य सरकार अपने आप में बहुत बड़ा जो विषय है, क्योंकि राज्य सरकार के हम अंदर पढ़ेंगे विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल और उच्च न्यायालय, मुख्यमंत्री, ये सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल आप नोट्स बना रहे हैं तो अपना ऐड करते जाइएगा, जो भी लास्ट क्लासेस में छूट गया है या वहां पर नहीं ऐड हुआ है तो यहाँ आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो बिना देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा? संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 168। तो आज हमको एक अनुच्छेद और याद करने को मिला है, अनुच्छेद 168। देखिए अनुच्छेद के बारे में आप है ना बिल्कुल भी टेंशन मत लें, क्योंकि इसके लिए एक सेपरेट वीडियो जो है वो मैं बनाऊंगी, उसमें केवल अनुच्छेद और उसके बारे में वहां क्या वर्णित है ये सब कुछ हम करने वाले हैं और बिल्कुल याद भी करेंगे, ठीक है। तो अनुच्छेद जो है वो यहाँ आप केवल डिटेल देखते जाइए कि किस अनुच्छेद में क्या लिखा गया है। संविधान के अनुच्छेद 168 में है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा। तो यहाँ यदि विधानमंडल की जगह विधानसभा आता तब भी आप यही करते। क्यों करते? क्योंकि हर राज्य में विधानसभा है लेकिन विधान परिषद जरूरी हो ऐसा संभव नहीं है। तो लाइन ये है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल होगा, यह अनुच्छेद 168 में वर्णित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, भारत में कितने राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है? हमें पता है जब हम केंद्र की बात करते हैं तो वहां भी द्विसदनात्मक व्यवस्थापिका है, वहीं राज्य में भी है। तो द्विसदनात्मक यानी दो सदन, विधानसभा और विधान परिषद। तो देखिए कौन कौन से राज्य हैं जिनमें विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो पहले तो सात राज्य थे, जम्मू कश्मीर जो है वो अब यूटी बन चुका है तो वो इस सारणी में से हट चुका है, ठीक है। तो अब आपको याद रखने हैं दो सदन वाली व्यवस्थापिका हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र, कर्नाटक। ये इसी तरीके से लिखे गए हैं यदि आप मैप जानते हैं तो, क्योंकि उत्तर प्रदेश, बिहार बिल्कुल नजदीक हैं, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना ये नजदीक हैं और महाराष्ट्र, कर्नाटक ये नजदीक हैं। उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक। तो इस तरीके से जोड़ों से आप याद रखेंगे तो यहाँ विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्य विधानमंडल के कितने अंग हैं? जिस तरीके से केंद्र में संसद के कितने अंग हैं हम जानते हैं, वहां पर राष्ट्रपति हैं, लोकसभा है और राज्यसभा है। उसी तरीके से राज्य विधानमंडल में यहाँ भी तीन अंग हैं, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना है, अब तक हम बहुत बार कर चुके हैं। यदि सदन पूछे जाते हैं तो दो सदन हैं, विधानसभा और विधान परिषद। यदि अंग पूछे जाते हैं केंद्र या राज्य में, तो केंद्र में है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। उसी तरीके से राज्य विधानमंडल में है राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा जो कि निम्न सदन है, प्रधान सदन है, पहला सदन है जो कि भंग हो सकता है, ठीक है, ये हमें पता है। विधान परिषद जो है वो दूसरा सदन है, उच्च सदन है, जो कभी भी भंग नहीं होता है और प्रत्येक राज्य में विधान परिषद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, विधान सॉरी संविधान के अनुच्छेद 170, अभी हमने कौन सा देखा था? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ। अब हम देख रहे हैं संविधान का अनुच्छेद 170 के अनुसार राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या और न्यूनतम संख्या कितनी होगी? तो यहाँ अधिकतम और न्यूनतम संख्या पूछी गई है, तो इसका वर्णन हमें मिलता है अनुच्छेद 170 के तहत। तो विधानसभा में जो राज्यों की विधानसभा है उसमें सदस्यों की अधिकतम संख्या 500 हो सकती है और न्यूनतम 60 हो सकती है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, विधानसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र क्या है? यहाँ पूछा है विधानसभा, तो जिस तरीके से लोकसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र कम से कम 25 वर्ष, उसी तरीके से राज्यों में विधानसभा का सदस्य बनने के लिए उम्र 25 वर्ष। देखिए केंद्र में जैसे आप लोकसभा याद रख रहे हैं, राज्यसभा याद रख रहे हैं, उसी तरीके से यहाँ पर राज्य में भी आप विधानसभा और विधान परिषद प्रोसेस जो है वो मिलता जुलता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, राज्य विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? राज्य विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो वही पांच वर्ष होता है जैसे लोकसभा का कार्यकाल होता है, और इसे राज्यपाल की अनुमति से भंग भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्य विधानसभा के दो मुख्य पदाधिकारी कौन होते हैं? देखिए कंपैरिजन जो है वो मैं आपको साथ साथ करवाती जा रही हूँ जिससे याद करने में आसानी होगी। केंद्र में जहां लोकसभा के दो मुख्य पदाधिकारी हमने कौन से देखे थे? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। उसी तरीके से राज्य विधानसभा के दो मुख्य पदाधिकारी हैं, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। ठीक है, अध्यक्ष स्पीकर कहते हैं, उपाध्यक्ष जिसे डिप्टी स्पीकर कहते हैं। अब इन दोनों के यदि त्यागपत्र की बात आती है तो ये दोनों एक दूसरे को ही त्यागपत्र देते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, एक दूसरे को ही त्यागपत्र देंगे और विधानसभा के बहुमत द्वारा स्वीकृत प्रस्ताव से त्यागपत्र तो देते ही हैं, उसी तरीके से विधानसभा यहाँ से ही ये अध्यक्ष चुना जाएगा और यहीं से उपाध्यक्ष चुना जाएगा, जो कि हमने लोकसभा में भी देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, विधानसभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं? स्पीकर करते हैं, अध्यक्ष करते हैं। उसी तरीके से विधानसभा के बैठक की अध्यक्षता कौन करते हैं? अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, विधानसभा में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन निश्चय करता है? तो कौन निश्चय करेगा ये? यह निश्चय करेंगे अध्यक्ष। ठीक है, याद रखना है कि विधानसभा में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन निश्चय करेंगे? यह करेंगे अध्यक्ष। यदि अध्यक्ष नहीं है, उनकी अनुपस्थिति से सारे कार्य कौन करेंगे? उपाध्यक्ष करेंगे। ठीक है, याद रखिएगा।
डिप्टी स्पीकर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, विधान परिषद के गठन और समाप्ति किस अनुच्छेद में उल्लेखित हैं? देखिए, जहां मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद 168 बताता है कि हर राज्य में एक विधानमंडल होगा, ठीक है, यानी वहां पर विधानसभा तो होगी ही 168 में। वहीं 169 169 अनुच्छेद जहां विधान परिषद का गठन और समाप्ति उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, किसी राज्य में विधान परिषद बनने के लिए क्या जरूरी है? यहाँ पूछा क्या है कि राज्य, हर राज्य में विधान परिषद नहीं है, तो क्या जरूरी है विधान परिषद वहां पर बनाने के लिए? देखिए ये प्रोसेस है इसका। यदि विधानसभा अपना पूरी सदस्य संख्या के बहुमत से, विधानसभा अपनी पूरी सदस्य संख्या के बहुमत से और जो उपस्थित हैं, जो मतदान देंगे, उन सदस्यों की संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है। कौन? विधानसभा। तो संसद उस राज्य के लिए विधान परिषद का निर्माण के लिए जो कानून है वो बना सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राज्य के विधानमंडल का द्वितीय सदन कौन सा है? तो ये तो हमारे बिल्कुल भी जवान पर रट चुका है कि राज्य के विधानमंडल का द्वितीय सदन है विधान परिषद। केंद्र के जहां पर संसद का दूसरा सदन कौन सा है? कौन सा है वो? राज्य राज्यसभा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? अभी हमने क्या पढ़ा था थोड़ी देर पहले कि विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम और न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है। तो अधिकतम हमने देखा 500 और न्यूनतम देखा हमने, न्यूनतम देखा 60, ठीक है, विधानसभा में। अब विधान परिषद में सदस्यों की संख्या क्या होगी? उस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की संख्या की एक तिहाई से तो अधिक नहीं हो सकती, ठीक है। जो 500 हैं विधानसभा के सदस्य, उन संख्या के एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती और 40 से कम नहीं हो सकती। ये चीज आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन किस प्रक्रिया से किया जाता है? तो विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन एक तो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, ये याद रखना है, और विधानसभा में हम देखते हैं प्रत्यक्ष रूप से। तो विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार, हमने देखा अभी अनुपात एकल संक्रमणीय पद्धति द्वारा। क्वेश्चन 15, विधान परिषद के कितने सदस्यों का निर्वाचन व कितने सदस्यों का मनोनयन किया जाता है? तो जैसे राज्यसभा में हम देखते हैं कि कितनों का निर्वाचन होता है और कितनों का राष्ट्रपति मनोनयन करते हैं, उसी तरीके से विधान परिषद में पांच बट्टे छह सदस्यों का तो होता है निर्वाचन, ठीक है, और एक बट्टा छह जो शेष बच जाते हैं सदस्य, उन सदस्यों को मनोनीत करते हैं हमारे राज्यपाल उस राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन 16, विधानसभा की सदस्यता के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? विधानसभा के सदस्यों सदस्यता के लिए उम्र होनी चाहिए 25 वर्ष। कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। वहां लोकसभा के सदस्यता के लिए कितनी उम्र पूछी थी? वहां थी वहां भी 25 वर्ष। और यदि पूछा जाए कि विधान परिषद की सदस्यता के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए तो हम करेंगे 30 वर्ष और वहीं राज्यसभा के लिए 30 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? विधान परिषद का कार्यकाल कितना होता है? यह एक स्थायी सदन होता है, उच्च सदन होता है और कभी भी भंग नहीं होता है। ठीक है, इसीलिए स्थायी है क्योंकि भंग नहीं होता है और इसका कार्यकाल होता है छह वर्ष का। और वहीं हमने विधानसभा का कार्यकाल देखा था, पांच वर्ष का होता है, जो कि निश्चित नहीं होता है क्योंकि समय से पहले वो भंग हो सकता है। राज्यपाल द्वारा इसे समय से पहले भंग किया जा सकता है। किसकी बात कर रहे हैं हम? विधानसभा की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, किस विधेयक को छोड़कर, किस विधेयक को छोड़कर अन्य विधेयक यानी कि वो साधारण विधेयक राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं। ठीक है, धन विधेयक हमें पता है सबसे पहले विधानसभा में आता है, लेकिन यहाँ उसको छोड़कर, धन विधेयक को छोड़कर जो सभी साधारण विधेयक होते हैं वो राज्य विधानमंडल के किसी भी सदन में प्रस्तावित किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, किसी साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने समय तक रोक सकती है? किसी साधारण विधेयक को विधान परिषद कितने समय तक रोक सकती है? तो देखिए, तो यह समय है चार माह तक। देखिए, सबसे पहले जो साधारण विधेयक होगा वो मान लीजिए विधानसभा में आया, उसके बाद विधान परिषद में गया। ठीक है, तो विधान परिषद तीन माह तक उसको रोके हुए बैठी है, कोई भी उसने वहां पर कोई मंजूरी नहीं दी है, तो वापस वो विधानसभा में जाता है। फिर विधानसभा की स्वीकृति होने के बाद दोबारा विधान परिषद में जाएगा, जो एक माह तक विधान परिषद के पास रहेगा, चाहे वो मंजूरी दे या ना दे। यदि वह नहीं देती है तो विधान परिषद द्वारा बिना पारित किए ही वह पारित समझा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बात ये समझने की है कि विधान परिषद का हाँ या ना ज्यादा मैटर नहीं करता है। विधानसभा ने यदि किसी प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है साधारण विधेयक को, तो वह पास ही माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, विधानसभा के सदस्य किससे निर, किसके निर्वाचन में भाग लेते हैं? किसके विधानसभा के सदस्य किसके निर्वाचन में भाग लेते हैं? वो लेते हैं राष्ट्रपति तथा राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग लेते हैं। ठीक है, याद रखना है कि विधानसभा के सदस्य जो हैं वो राष्ट्रपति के निर्वाचन में और राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, राजस्थान में कितने सदनात्मक व्यवस्था है? राजस्थान में कितने सदनात्मक व्यवस्था है? तो हमने जब देखा था कि द्विसदनात्मक व्यवस्था किन किन राज्यों में है, क्या वहां पर वहां पर राजस्थान था? वहां राजस्थान नहीं था। इसका मतलब है कि राजस्थान में एक सदनात्मक व्यवस्था है, विधानसभा। क्लास टेंथ की पॉलिटी का ये सेकंड लास्ट वीडियो है, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री से संबंधित सभी प्रश्न।
तो यदि आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो उनको देखिएगा, क्योंकि हम बिल्कुल सीरीज वाइज चल रहे हैं। हर चैप्टर जो है वो हमने अच्छे से कंप्लीट किया है। तो यदि आप अच्छे से देख रहे हैं और नोट्स बना रहे हैं तो आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आप बहुत ही अच्छे से तैयारी कर रहे हो। चलिए आज स्टार्ट करते हैं। राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होते हैं? तो राज्य की कार्यपालिका में होते हैं राज्यपाल, एक मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। याद रखना है राज्य की कार्यपालिका में कौन-कौन होंगे? राज्यपाल, एक मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, राज्य की कार्यपालिका का वैधानिक प्रधान कौन होता है? तो वो है राज्यपाल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्य की कार्यपालिका सत्ता की वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो हमने देखा कि जो संवैधानिक प्रधान है, जो वैधानिक प्रधान है, वो है राज्यपाल। लेकिन वास्तविक प्रधान की यदि बात आएगी तो वो होंगे मुख्यमंत्री और उसकी मंत्री परिषद। देखिए एग्जाम में यदि मुख्यमंत्री नहीं आता है तो आप वहां आंसर करेंगे मंत्री परिषद, क्योंकि उसी मंत्री परिषद का हेड कौन है? मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? देखिए अनुच्छेद एक सौ बावन में राज्यपाल की परिभाषा जो है वो दी है और अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यों के लिए राज्यपाल होगा, यह दिया हुआ है। और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है। याद रखना है राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्ष की अवधि के लिए की जाती है? कितने वर्ष की अवधि के लिए की जाती है? तो राज्यपाल की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करते हैं, तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत राज्यपाल नियुक्त होते हैं, ठीक है, और पांच वर्ष के लिए किए जाते हैं। यदि राष्ट्रपति चाहें तो वो उन्हें उनके पद से हटा भी सकते हैं। तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पांच वर्ष के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या एक राज्य का निवासी राज्यपाल हो सकता है? तो इसका आंसर जो है वो आपको पता होना चाहिए कि एक राज्य का निवासी जो है वो राज्यपाल नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि एक राज्य का निवासी जो है वो मुख्यमंत्री तो हो सकता है लेकिन राज्यपाल नहीं हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यपाल के पद के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए? तो राज्यपाल के पद के लिए योग्यताएं होती हैं, वह भारत का नागरिक हो, ये तो हम सभी में देखते हैं, चाहे राष्ट्रपति के बारे में देखें, राज्यपाल, मुख्यमंत्री के बारे में देखें। तो यहाँ मेन चीज याद रखनी है आपको कि 35 वर्ष से अधिक आयु वह राज्यपाल के पद के लिए योग्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, राज्य की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो कार्यपालिका में कौन-कौन आया था? राज्यपाल आया थे, मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद थी। तो राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित है राज्यपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्यपाल किसकी नियुक्ति करते हैं? राज्यपाल जिनकी नियुक्ति कर रहे हैं राष्ट्रपति। और राज्यपाल किसकी नियुक्ति कर रहे हैं? मुख्यमंत्री की, मुख्यमंत्री के परामर्श पर अन्य मंत्रियों की, अधिवक्ता की, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कौन करते हैं? राज्यपाल करते हैं। और यदि राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति जो हैं वो किन की नियुक्ति करते हैं? वो करते हैं प्रधानमंत्री की नियुक्ति, महान्यायवादी की नियुक्ति और प्रधानमंत्री की सलाह पर उसकी मंत्रिपरिषद की नियुक्ति राज्यपाल की करते हैं, उपराज्यपाल की, भारत के नियंत्रक महालेखावाद की नियुक्ति और चुनाव आयुक्त व संघ लोक सेवा आयोग, वित्त आयोग की नियुक्ति, ये सभी नियुक्तियां जो है वो राष्ट्रपति कर रहे हैं। और राज्यपाल किसकी नियुक्ति कर रहे हैं? मुख्यमंत्री की, मुख्यमंत्री के परामर्श पर मंत्रियों की, अधिवक्ता की, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति किससे परामर्श लेंगे? तो जो हाईकोर्ट होता है उसके न्यायाधीश की नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति परामर्श लेंगे वहां के राज्यपाल से, ठीक है, उस राज्य के राज्यपाल से राष्ट्रपति परामर्श लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो आपको एक चीज याद रखनी है, जहां उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की बात होती है तो वहां नियुक्ति कौन कर रहे हैं? राष्ट्रपति कर रहे हैं। लेकिन बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है कि उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति कर रहे हैं, वहां आप राज्यपाल गलती से भी ना करिएगा। क्वेश्चन इलेवन है, कौन राज्य के मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाता है व उनके त्याग पत्र स्वीकार करता है? तो वो कौन है जो मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाते हैं और उनके त्याग पत्र को भी स्वीकार करते हैं? तो आंसर है राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसे होता है? व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और उसे स्थगित करने का अधिकार किसे होता है? तो इसका आंसर है राज्यपाल को, ठीक है। व्यवस्थापिका का अधिवेशन बुलाने और स्थगित करने का अधिकार किसे है? राज्यपाल को। वहीं हम अगर सेंट्रल में देखते हैं तो वहां पर राष्ट्रपति को अधिवेशन बुलाने, संसद का जो अधिवेशन है उसे बुलाने और स्थगित करने का अधिकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आम चुनाव के बाद विधानमंडल की पहली बैठक को कौन संबोधित करता है?
तो आम चुनाव के बाद विधानमंडल की प्रथम बैठक को संबोधित संबोधित करते हैं राज्यपाल। वहीं हमने केंद्र में क्या देखा था? राष्ट्रपति जो हैं वह कर रहे थे प्रथम बैठक को, ठीक है, संबोधित कर रहे थे। और अध्यक्षता कौन कर रहे थे वहां? अध्यक्षता कर रहे थे लोकसभा अध्यक्ष, जिन्हें स्पीकर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, यदि राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन ना हो रहा हो तो अध्यादेश जारी करने का अधिकार किसे होता है? तो यहाँ राज्य की बात हो रही है, तो राज्य के विधानमंडल का अधिवेशन नहीं हो रहा हो तो अध्यादेश जारी करेंगे राज्यपाल। कौन जारी करेंगे? राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जाता है? नहीं किया जा सकता। कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? तो इसका आंसर है राज्यपाल। राज्यपाल की स्वीकृति के बिना कोई भी धन विधेयक स्वीकृत नहीं किया जा सकता है। और यदि हम बात करेंगे केंद्र की, तो सेंट्रल में भी वही बात है कि कोई विधेयक जो है धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय तो करते हैं लोकसभा अध्यक्ष, लेकिन संसद में धन विधेयक प्रस्तुत कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर है ना दो बातें आप याद रखिए कि धन विधेयक और वित्त विधेयक, इस पर कभी भी संयुक्त बैठक नहीं होती है, ठीक है। धन विधेयक और वित्त विधेयक, इस पर कभी भी संयुक्त बैठक नहीं होती है। और धन विधेयक, वित्त विधेयक लोकसभा में रखने से पहले राष्ट्रपति की अनुमति मिलती है, उसके बाद वो लोकसभा में जाता है, फिर राज्यसभा में और वापस राष्ट्रपति के पास आ जाता है, ठीक है। तो कोई भी धन विधेयक किसकी स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है? तो यहाँ हम विधानमंडल की बात कर रहे हैं, तो राज्यपाल की स्वीकृति के बिना प्रस्तुत नहीं हो सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, राज्य की संचित निधि किसके अधिकार में रहती है? राज्य की संचित निधि किसके अधिकार में रहती है? वह रहती है राज्यपाल के अधिकार में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार क्षमादान का अधिकार राज्यपाल को है? तो वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार है? तो वो है अनुच्छेद 161। और यदि राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति को अनुच्छेद 72 72 के तहत क्षमादान का अधिकार है और राज्यपाल को अनुच्छेद 161 के तहत। तो ऐसे कॉम्बिनेशन बिठाइए, अनुच्छेद 161 राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार, अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति को समाधान का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, मंत्रिपरिषद का कार्य राज्यपाल को सहायता और परामर्श देना होता है, यह किस अनुच्छेद में है? 163 अनुच्छेद, जिसमें है कि राज्यपाल को सहायता और परामर्श देना मंत्रिपरिषद का कार्य है। और 161 हमने क्या देखा था अभी थोड़ी देर पहले कि राज्यपाल को क्षमादान का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, किस अनुच्छेद में राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं? वो कौन सा अनुच्छेद है जिसमें राज्यपाल जो है वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति भी कर रहे हैं और मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करते हैं? तो यह है अनुच्छेद 164। याद रखना है, अनुच्छेद 164 के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद जो है वो किसके प्रति उत्तरदायी होती है? वह विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, पद ग्रहण के पूर्व मंत्रियों को राज्यपाल के समक्ष कौन सी वो दो शपथ लेनी होती है? देखिए, शपथ लेते हैं राज्यपाल के समक्ष, ये तो हम याद रखते हैं, लेकिन ऑप्शन में इस तरीके से पूछा जाएगा, कंफ्यूज हो जाओगे। तो पद ग्रहण से पहले मंत्रियों को राज्यपाल के समक्ष दो शपथ लेनी होती है। तो यहाँ याद रखना है कर्तव्य पालन और गोपनीयता की, ठीक है, कर्तव्य पालन की और गोपनीयता की शपथ लेनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, राज्य में मंत्रिपरिषद का अधिकतम कार्यकाल कितना हो सकता है? मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितना हो सकता है राज्य में? तो वह होता है 5 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रियों के वेतन भत्ते निश्चित करने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद एक सौ चौसठ पाँच के तहत मंत्रियों के वेतन भत्ते निश्चित करने का अधिकार राज्य विधानमंडल को है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, संविधान के अनुसार महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों तथा उन उच्च अधिकारियों की नियुक्ति कौन करते हैं? तो हम इसके बारे में बात कर चुके हैं कि राज्यपाल जो हैं वही करते हैं, महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और उच्च अधिकारियों की नियुक्ति कौन करते हैं? राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, राज्य का वार्षिक बजट वित्तीय वर्ष के आरंभ से पहले किसके द्वारा विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है? राज्य का वार्षिक बजट वित्तीय वर्ष के आरंभ से पूर्व किसके द्वारा विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है? तो इसका आंसर है वित्त मंत्री द्वारा, ठीक है। नाम से ही आपको स्पष्ट हो रहा है कि वित्त मंत्री राजा द्वारा राज्य का वार्षिक बजट जो है वह विधानसभा में प्रस्तुत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 26, राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी किसे है? राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी किसे है? तो यह होता है मंत्री परिषद को। राज्य में बजट को पारित करने का उत्तरदायी होता है मंत्री परिषद। क्वेश्चन 27, मंत्री परिषद और राज्यपाल के बीच संबंध स्थापित करता कौन है? मंत्री परिषद और राज्यपाल के बीच में कड़ी का कार्य कौन करते हैं? वो करते हैं मुख्यमंत्री। टेंथ क्लास की पॉलिटी का थर्ड चैप्टर का लास्ट वीडियो और आपकी कंप्लीट हो जाएगी पॉलिटी। और इसके साथ ही टेस्ट जो आपके हिस्ट्री के लिए जा चुके हैं, तीन टेस्ट यदि आपने नहीं दिए हैं तो उनको देखिए। कई बच्चे कह रहे थे कि रिवीजन कैसे होगी, रिवीजन इसी तरीके से होगी। टेस्ट का, टेस्ट जो है वो एक माध्यम होता है याद कराने का, तो याद इसी तरीके से किया जाएगा। आप वीडियो दो तीन बार रिवाइज करिए, ये सभी चीजें आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएंगी। क्वेश्चन यही होते हैं, बस थोड़ा सा घुमाकर पूछ लिए जाएंगे। ऑप्शन होते हैं, इसीलिए वहाँ कंफ्यूजन होता है। यदि हमें उत्तर सही पता होगा तो कोई भी ऑप्शन होगा हम गलत टिक नहीं करेंगे, सही उत्तर को ही टिक करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन वन, आज हम उच्च न्यायालय के बारे में पढ़ेंगे। किस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा? किस अनुच्छेद के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा? तो ये आंसर है अनुच्छेद 214 के तहत यह है कि प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, प्रत्येक राज्य का एक हाईकोर्ट होगा, अनुच्छेद 214। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, भारत में सर्वप्रथम उच्च न्यायालय कहाँ स्थापित किए गए? भारत में सर्वप्रथम उच्च न्यायालय कहाँ स्थापित किए गए? इसका आंसर है अठारह सौ बासठ में कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में हाईकोर्ट स्थापित किए गए। देखिए अंग्रेजों के टाइम की ही बात है, जब अंग्रेजों ने जो तीन प्रेसिडेंसी बना रखी थी, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, तो उन्होंने उच्च न्यायालय जो है स्थापित किए अठारह सौ बासठ ईस्वी में। ठीक है, याद रखिएगा हाई कोर्ट जो है अठारह सौ बासठ ईस्वी में कहाँ स्थापित किए गए थे? सबसे पहले कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? इसका आंसर है अठारह सौ छियासठ ईस्वी में इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, उच्च न्यायालय का गठन किनसे मिलकर होता है? उच्च न्यायालय का गठन किनसे मिलकर होता है? तो इसका सही उत्तर है मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश, इनसे मिलकर ही उच्च न्यायालय का गठन होता है। उच्च न्यायालय का गठन किनसे मिलकर होता है? मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों से मिलकर उच्च न्यायालय का गठन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को निर्धारित करते हैं। तो कौन निर्धारित करते हैं? हमें पता है कि उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या को निर्धारित करते हैं राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करते हैं? जब हमने राष्ट्रपति टॉपिक देखा था, वहां हमने अच्छे से समझा था कि राष्ट्रपति उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। तो यहाँ आंसर होगा कि राष्ट्रपति अनुच्छेद 217 क या अनुच्छेद 217 एक के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श से करते हैं? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श से करते हैं? तो इसका आंसर है उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कॉलेजियम व राज्यपाल के परामर्श से करते हैं। ठीक है, याद रखना है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, कॉलेजियम और राज्यपाल के परामर्श से करते हैं। कॉलेजियम जो है वो हम पढ़ चुके हैं और समझ भी चुके हैं। तो कौन कर रहे हैं उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति? राष्ट्रपति कर रहे हैं। और किसका परामर्श ले रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, कॉलेजियम और राज्यपाल से ले रहे हैं। लेकिन वहीं अन्य न्यायाधीशों की यदि बात करें तो उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं और राज्यपाल, इनके परामर्श से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की योग्यताएँ किस अनुच्छेद में वर्णित हैं? किस अनुच्छेद में वर्णित हैं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति? इसका आंसर है अनुच्छेद 217 दो, यानी अनुच्छेद 217 ख में हमें उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की योग्यताएँ मिलती हैं। और अनुच्छेद 217 क में हमें मिलता है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, उच्च न्यायालय न्यायाधीश द्वारा शपथ लेना किस अनुच्छेद में है? उच्च न्यायालय न्यायाधीश द्वारा शपथ लेना किस अनुच्छेद में है? तो यहाँ शपथ की बात है तो अनुच्छेद 219, अनुच्छेद 219 में हमें उच्च न्यायालय के न्यायाधीश द्वारा शपथ लेना जो है वह उल्लेखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 222। अनुच्छेद 222 के तहत राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर करते हैं। ठीक है, तो जो ट्रांसफर है सो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वो कौन करते हैं? राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर, और वो अनुच्छेद है 222। ठीक है, और एक और चीज आपको याद रखनी है कि अनुच्छेद 219 में जो शपथ का प्रावधान है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश द्वारा, तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल या उसके द्वारा नियुक्त व्यक्ति के समक्ष ही शपथ लेगा। इसे आप याद रखिएगा कि अनुच्छेद 219 के तहत उच्च न्यायालय का न्यायाधीश राज्य के राज्यपाल या उसके द्वारा नियुक्त व्यक्ति के समक्ष ही शपथ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11, प्रत्येक राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन संसद विधि द्वारा निश्चित करेगी, यह किस अनुच्छेद में है? तो यहाँ राज्य की बात हो रही है, तो राज्य में जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं इनके वेतन संसद विधि द्वारा निश्चित करेगी। तो यह किस अनुच्छेद में है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 221 में, ठीक है, अनुच्छेद 221 में है वेतन संबंधी प्रावधान। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 12, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अवकाश ग्रहण करने के बाद किस न्यायालय में प्रैक्टिस नहीं कर सकता? यहाँ देखिए बहुत अच्छे से समझिए, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश यदि अवकाश ग्रहण कर लेता है तो उसके बाद किस न्यायालय में प्रैक्टिस नहीं कर सकता? तो इसका आंसर है कि वह उस न्यायालय में नहीं कर सकता है प्रैक्टिस जिसका वह स्थायी न्यायाधीश रह चुका हो, ठीक है, उसके अलावा वह प्रैक्टिस कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, उच्च न्यायालय का कार्यक्षेत्र एवं शक्तियां कौन सी हैं? उच्च न्यायालय का कार्यक्षेत्र एवं शक्तियां कौन सी हैं? तो इसका आंसर है, देखिए, मूल या प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, ये शक्ति उच्च न्यायालय की है। रिट, रिट के बारे हम जान चुके हैं, रिट अधिकारिता यह भी उच्च न्यायालय के कार्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अपीलीय क्षेत्राधिकार, एक एक चीजें जो है वो हम पढ़ भी चुके हैं। अभिलेख न्यायालय और प्रशासन संबंधी शक्तियां, यह भी उच्च न्यायालय के कार्यक्षेत्र के अंतर्गत आती है। और न्यायिक पुनरावलोकन जो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों के अधीन आता है। कि प्रारंभिक क्षेत्राधिकार जो है वो उच्च न्यायालय का, उसमें क्या है कि संसद या राज्य विधानमंडल सदस्यों के जो निर्वाचन संबंधी विवाद हैं, राजस्व एकत्रीकरण संबंधी विवाद हैं, मौलिक अधिकार हैं, कंपनी वसीयत, विवाह संबंधी कानून, ये सभी जो अधिकार हैं ये मूल अधिकार हैं, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार हैं जो उच्च न्यायालय के हैं। रिट अधिकारिता क्या है? रिट जो कि यदि सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है, जिसमें वो केवल मौलिक अधिकारों के लिए रिट जारी करता है। और यदि हम उच्च न्यायालय की बात करते हैं तो अनुच्छेद 226 के तहत पांच तरीके की रिट जारी होती है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण, अधिकार परीक्षा। उसके बाद अपीलीय क्षेत्राधिकार की यदि बात करें तो अपीलीय क्षेत्राधिकार में दो हैं, सिविल अपीलीय क्षेत्राधिकार और आपराधिक अपीलीय क्षेत्राधिकार। सिविल अपीलीय क्षेत्राधिकार क्या, जैसे कि इनकम टैक्स, जो पेटेंट, ये संबंधी मामले जो हैं वो सिविल अपीलीय क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं और उच्च न्यायालय के अधीन है ये। और यदि आपराधिक की बात करें तो उसमें आएंगे जैसे दंड हो गया, कारावास हो गया, ये सभी। नेक्स्ट जो अभिलेख न्यायालय है, जो अभिलेख न्यायालय है उसमें अनुच्छेद 215 के तहत कि अवमानना के लिए दंड देने की शक्ति जो है वह उच्च न्यायालय को है। यदि उच्च न्यायालय जो है उसके निर्णय रिकॉर्ड की तरह सुरक्षित रखे जाते हैं, जो कि अधीनस्थ न्यायालय जो होते हैं, उच्च न्यायालय के जो नीचे होते हैं अधीनस्थ न्यायालय, उनके लिए वो कानून की तरह कार्य करते हैं, ठीक है, याद रखना है। और हाई कोर्ट के निर्णयों को जो अधीनस्थ न्यायालय होता है, जिला न्यायालय होता है, उसको मानना ही पड़ता है। लास्ट आपका है न्यायिक पुनरावलोकन।
न्यायिक पुनरावलोकन जो है उसमें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों को ही यह शक्ति प्राप्त है, ठीक है। यहाँ पर मेन जो चीज है वो आपको ये याद रखनी है कि जो रिट अधिकारिता है वो उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों को है। अनुच्छेद 32 के तहत मौलिक अधिकारों के लिए रिट कौन जारी करेगा? सर्वोच्च न्यायालय, वो केवल मौलिक अधिकारों के लिए, ठीक है। और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय जो है वो पांच तरीके की रिट जो है वो जारी करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की योग्यताएं क्या हैं? तो इसका आंसर है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की योग्यताएं हैं भारत का नागरिक हो, इसके अलावा उम्र जो है, विशेषकर हमें उम्र पर ध्यान देना होता है, यहीं से प्रश्न जो है वो पूछा जाता है कि बासठ वर्ष की आयु तक वो अपने पद पर रह सकता है। और यदि सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट का जो न्यायाधीश है वो पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? अब इसका आंसर जो है वो गलत हो जाता है। देखिए याद रखना है राज्यपाल। तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाते हैं? राज्यपाल, क्योंकि राष्ट्रपति जो हैं वो नियुक्त कर रहे हैं सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, लेकिन हर राज्य में जाकर शपथ दिलाना यह कार्य जो है वो राष्ट्रपति नहीं कर पाएंगे, इसीलिए राज्यपाल जो हैं वह उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलाते हैं। इसके साथ ही आपकी पॉलिटी समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके टेस्ट के साथ। Thank you.